Hello all of you, all my November 2020 students of CA Final Direct Tax. So finally, today is 14th of September 2020 and finally, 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 ICAI has released its RTP. RTP उनकी रिलीज हो चुकी है। तो अब मेरा यहाँ पर आने का ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, मैं यहाँ पर एक बहुत ही स्पेशल ऑब्जेक्टिव के साथ आया हूं। मैं इसलिए आया हूं ताकि आप लोगों का समय अननेसेसरी चीजों में बर्बाद नहीं हो और आप इंपॉर्टेंट चीजों पे ज्यादा ध्यान दें। अब आरटीपी के अंदर क्या-क्या चीजें डाली है उन्होंने। सबसे पहले उन्होंने आरटीपी में अमेंडमेंट्स डाले हैं जो हमने ऑलरेडी पहले कर लिए हैं पिछले महीने में। जो पिछले महीने में आईसीआई ने स्टैट्यूटरी अपडेट्स डाले थे वो उन्होंने रिपीट कर दिया है आरटीपी के अंदर, जैसे कि आप देख सकते हो बोर्ड के ऊपर, चेक करो। ये स्टैट्यूटरी अपडेट्स है जो हमने क्लास में आ, क्लास में नहीं बल्कि एक यूट्यूब वीडियो के थ्रू मैंने आपको एड्रेस किया था पिछले महीने। ये सेम नोट्स के थ्रू, इसी नोट्स के थ्रू दिख रहा है आपको, ये सेम चीज है, उसी ऑर्डर में है, सब कुछ वैसा ही है। यहां पर 115 B double A B A B का तो मैंने आपको नोट्स भी लिखवाया था क्लास में और टेलीग्राम चैनल पे उसका नोट्स भी डाला था मैंने, ठीक है। तो मैं आपको ये सब बताने नहीं आया हूं आज, ये सब तो आपको पता ही है, आपने ऑलरेडी देख लिया है। मैं यहां पर आपका समय बर्बाद नहीं हूं इसलिए आया हूं। समय कैसे बर्बाद होगा सर हमारा, बताता हूं। आपका समय बर्बाद होगा इस पार्ट में, सेक्शन बी में, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में, एमसीक्यूज में। एमसीक्यू में आप फिर एक दो दिन बर्बाद कर दोगे अननेसेसरली, जबकि काम एक घंटे का भी नहीं है। सर क्यों? क्योंकि एमसीक्यू के अंदर आप सॉल्व करोगे एमसीक्यू और आंसर आपको पता नहीं चलेगा कि आंसर ए क्यों आ रहा है, बी क्यों आ रहा है, सी क्यों आ रहा है, डी क्यों आ रहा है, और उसमें आप अपना बहुत समय बर्बाद करोगे। So I have come over here to give you justification of the answers. ICAI क्योंकि एमसीक्यू का आंसर देता है, जस्टिफिकेशन नहीं देता है कि आंसर ए का को है, बी का को है, सी का को है, डी का को है। ICAI doesn't give that particular justification for MCQs. हाँ, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होगा, टोटल इनकम का क्वेश्चन होगा, केस लॉ का क्वेश्चन होगा, उस पे आईसीआई डिटेल नोट्स लिखता है तो वो बच्चे को पढ़ के खुद से समझ में आ जाता है। But MCQ, suppose if one of the MCQs students is not getting the answers, then your entire mind will be over there only. उधर ही पूरा दिमाग रहेगा कि साला इसका आंसर क्या है, समझ में ही नहीं आ रहा है इसका आंसर क्या हो सकता है, इसका आंसर बी का इको है, डी का इको नहीं है। सबका जस्टिफिकेशन मैं देता हूं। 12 एमसीक्यूज आईसीआई ने डाला यहाँ पर, जबरदस्त एमसीक्यूज है, कुछ बहुत ही बचकाने लेवल के, लेकिन कुछ बहुत अच्छे एमसीक्यूज है। सो, आज मैं आप लोगों को इनका जस्टिफिकेशन देना चाहता हूं। हर एक एमसीक्यू का आंसर तो आपको पता ही है, तो आप आरटीपी से देख ही लोगे, लेकिन उसका जस्टिफिकेशन मैं आपको बताने के लिए यहां पर आया हूं।
So my sincere request to you all is, first you all will try the MCQs. In case आपने 10-15 मिनट लगा दिया और आंसर नहीं आ रहा है तो ज्यादा दिमाग मत लगाओ, ये वीडियो में आओ, उसका जस्टिफिकेशन सुन लो, दैट्स इट। आप दो दो घंटे एक एक एमसीक्यू को लेके मत बैठो, किसी फ्रेंड को पूछने की जरूरत नहीं है। आप इसी वीडियो को देखो, आपको सारे के सारे 12 के 12 एमसीक्यू के जस्टिफिकेशन मैं यहीं पर दे दूंगा क्लास के अंदर, ठीक है। तो चलिए, ये है हमारा पहला एमसीक्यू। पहले तीन एमसीक्यू जो है वो केस स्टडी बेस्ड है और बाकी के 9 एमसीक्यूज जो है वो इंडिविजुअल एमसीक्यूज है। तो पहले तीन एमसीक्यूज केस स्टडी बेस्ड है। तो देखो इस तरीके से आपके एग्जाम में बड़े बड़े एमसीक्यू भी आ सकते हैं। तो following are the details relating to, मैं ये उम्मीद कर रहा हूं कि आप जब ये वीडियो देख रहे हो तो आपने 12 एमसीक्यू अपनी तरफ से सॉल्व कर चुके हो। अगर आप बिना सॉल्व करे इस वीडियो को देख रहे हो तो आप वेस्ट कर रहे हो टाइम, कोई मतलब नहीं है। बहुत अच्छे एमसीक्यू है, दिमाग चलाइए अपना, आप अपना दिमाग चलाओ, आपको आंसर्स आएंगे। आंसर गलत आ रहा है या समझ नहीं आ रहा है ये आंसर, इसका ये आंसर क्यों है, तो आओ यहां देखो। तो following are the details pertaining to four resident entities, A B and company, L M and company, partnership, P Q and company and X Y and company. ये चार एंटिटी है। प्रीवियस ईयर 1920 हमारे लिए प्रीवियस ईयर एप्लीकेबल एग्जाम के लिए। अब उनका नेचर ऑफ बिजनेस दिया गया है, सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग दिया गया है, उनका टर्नओवर दिया गया है, उन्होंने कितना पैसा आरटीजीएस और एनईएफटी से लिया है वो दिया गया है, amount receive by way of cash दिया गया है, ठीक है, amount receive by way of RTGS और एनईएफटी दिया गया है, और वर्किंग पार्टनर्स को कितनी सैलरी दी है और इंटरेस्ट 12% का कितना आता है, ठीक है। ये कुछ डिटेल इन्होंने दिया है। मैं फिर से कह रहा हूं, मेरा ऑब्जेक्टिव यहाँ पर एमसीक्यू को रीड करके आपको समय देना नहीं है, मेरा ऑब्जेक्टिव है आपको एमसीक्यू की रीजनिंग देना कि इसका आंसर ये काय को है, इसका आंसर ये काय को है। द मोमेंट यू फील कि अभी आप देख रहे हो, अभी कितना मिनट हो चुका है, लगभग 5 मिनट हो चुका है, अगर आपको लगता है आपने ये सब चीज पहले देखी नहीं है, पहले जाकर सॉल्व करो, फिर आओ इस वीडियो को देखो जस्टिफिकेशन जानने के लिए, ठीक है। नाउ ये कुछ डेटा इन्होंने दिया है, ठीक है, और भी डेटा है, books profits as per books of accounts maintained as per section 44 double A after deducting working partner salary, interest on capital, number of vehicles, column number 2 में है, 1, 3 और 4 में नहीं है। क्यों नहीं है थोड़ी देर में समझ में आएगा। It may be assumed that the partner salary and interest are authorized by partnership deed, चलो ठीक है, relates to a period after the partnership deed, चलो ठीक है, and is within the permissible limits laid down under section 40B। अब नीचे इन्होंने कुछ व्हीकल का डेटा दिया है कि कौन सा व्हीकल के तक कभी खरीदा और कितनी क्वांटिटी में खरीदा और उसका व्हीकल का वेट कितना है, ठीक है। From the details given above, choose the most appropriate option to the questions given below. अब आपको इसमें से सबसे बेस्ट ऑप्शन चूज करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर इन्होंने कुछ 5 एमसीक्यू डाले हैं। अब ये जो 5 एमसीक्यू है ये क्वेश्चन नंबर 1 मतलब इस केस स्टडी के ऊपर बेस्ड है। ऐसे 3 केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू है और बाकी 9 एमसीक्यूज इंडिपेंडेंट है। तो ये क्वेश्चन नंबर 1, एमसीक्यू नंबर 2, MCQ number 3, MCQ number 4 and MCQ number 5। मैं सबका रीजनिंग आपको दूंगा, लेकिन पहले आपको ट्राई करना है। पॉज करो, खुद से ट्राई करो, फिर रीजनिंग सुनो। चाहिए तो मेरे साथ करो, कोई दिक्कत नहीं है। पॉज करो, ट्राई करो, फिर रीजनिंग सुनो। Now which of the four entities are eligible to declare income on presumptive basis under the Income Tax Act 1961 for AY 2021? तो कौन-कौन एलिजिबल है, चलो देखते हैं कौन-कौन एलिजिबल है for the purpose of what, presumptive income. तो चलो देखते हैं, क्या ये एलिजिबल है? हाँ एलिजिबल है। क्यों? ये 44 एडी में एलिजिबल है, फर्म है, रिटेल बिजनेस कर रहा है, 200 लाख तक का टर्नओवर है तो चलेगा, 200 लाख से ज्यादा होगा तो नहीं चलेगा। तो ये एलिजिबल है 44 एडी में। ये एलिजिबल है, हाँ ये एलिजिबल है, फर्म है, और ये 44 एई में एलिजिबल है जो ट्रक वाला सेक्शन है, ठीक है। ये एलिजिबल है, ये एलिजिबल नहीं है, ये ट्रेडिंग बिजनेस कर रहा है तो ये 44 एडी में आ सकता है, लेकिन 44 एडी में एलएलपी को कोई जगह नहीं है। 44 AD is applicable to individual HUF and firm excluding LLP, याद करो, तो इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। इसके लिए, इसके लिए भी एप्लीकेबल है। ये इंटीरियर डेकोरेशन कर रहा है, ये 44 एडीए में चला जाएगा, ADA presumptive income for specified professionals, और इसका टर्नओवर भी एग्जैक्ट 50 लाख तक है। अगर 50 लाख से एक रुपया भी ज्यादा होता तो मैं इसको यहां से उठा के फेंक देता। Therefore the answer will be ABN company is eligible, LMN company is eligible, this is not eligible, XYN company is also eligible, and therefore the answer is what? The answer is D. Check करो, आंसर D है। क्लियर है? आप पॉज करो, पहले सिचुएशन पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो, आंसर निकालो, फिर बाद में मेरा जस्टिफिकेशन सुनो प्लीज बेटा। मेरे साथ साथ सुनोगे तो कोई मतलब नहीं, आप ब्रेनस्टॉर्मिंग नहीं कर पाओगे, दिमाग ही नहीं चला पा रहे हो फिर आप। सब चीजें 12 के 12 एमसीक्यूज क्लास में पढ़े हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रोविजन में से, बुक में से चैप्टर खोल खोल के बताऊंगा मैं, अगर आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो। Question number 2, what is the business income to be declared by ABN company and PQN company for AY 2021, assuming that the entities wish to make maximum tax savings but without getting their books of accounts audited? उनको books of accounts audit audit के चक्कर में नहीं घुसना है। मतलब ABN company and PQN company को अगर प्रिजम्पटिव इनकम हो सके तो प्रिजम्पटिव इनकम के हिसाब से ही कितनी इनकम आएगी वो बता दो भाई, अगर हो सके तो। बुक ऑडिट वॉडिट करवा के कम वम इनकम करके नहीं दिखाना हमको, मगजमारी नहीं मांगता। विदाउट ऑडिट बताओ अगर कुछ कर सकते हो तो। पहले एबीएन कंपनी की इनकम ढूंढते हैं, बिजनेस इनकम क्या हो सकती है एबीएन कंपनी की। बहुत आराम से, हाँ गाय नहीं करना, अभी रीजनिंग सुनो एक एक की।
एबीएन कंपनी है और किसका पूछा है दूसरा, पीक्यूएन कंपनी का, बराबर। एबीएन कंपनी फर्म है, चलो ठीक है, रिटेल ट्रेडिंग है तो 44 एडी में एलिजिबल है। अब 44 एडी क्या बोलता है, 2 करोड़ तक टर्नओवर है तो आपको 44 एडी में deemed income will be 8% of turnover. उसमें भी अगर आप इलेक्ट्रॉनिक मोड से पैसा लेते हो, account pay cheque, account pay draft, RTGS, NEFT, ECS और सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड जिसके अंदर 6 7 9 10 और सारे पॉइंट्स मेंशन्ड है, such other electronic mode as may be prescribed, वो गवर्नमेंट ने अल्टीमेटली प्रिस्क्राइब कर दिया है। पिछले वाले स्टैट्यूटरी अमेंडमेंट वाले लेक्चर के अंदर मैंने आपको बता दिया था कि उसमें गवर्नमेंट ने क्या-क्या प्रिस्क्राइब किया है, कुछ याद आ रहा है? देयरफॉर अब अपने को क्या करना पड़ेगा, इसका टर्नओवर का बाइफर्केशन। इस 200 लाख में से 150 लाख तो उसने आरटीजीएस एनईएफटी से रिसीव किया है 1920 में, तो इस पर उसको लग जाएगा 6% इनकम। कैलकुलेटर उठाओ, कैलकुलेटर उठाओ, 150 लाख, 150 लिखो बस। 30 लाख कैश में रिसीव हुआ है तो ये छोड़ दो, ठीक है। 20 लाख अगेन आरटीजीएस एनईएफटी से रिसीव हुआ है, बट फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टीएथ सितंबर 2020 के बीच में। अब एक्चुअली इनको यहाँ पर थर्टीएथ सितंबर नहीं लिखना चाहिए था, एक्चुअली इनको यहाँ पर लिखना चाहिए था थर्टी फर्स्ट जुलाई। आप खुद सोचो कि जो फर्म ऑडिट नहीं करवाती है उसका ड्यू डेट क्या होता है, थर्टी फर्स्ट जुलाई होता है, थर्टीएथ सितंबर नहीं होता है। और 44 एडी में क्या लिखा है कि अगर आप due date of filing of return के पहले अगर पैसा मंगवा लेते हो चार मोड से, account pay cheque, bank draft, ECS और सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड जिसमें 6 7 और मोड गवर्नमेंट ने प्रिस्क्राइब किया है, तो आपका 6%। तो अज्यूम करेंगे हम लोग कि ये जो पैसा है, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना एक एक चीज को, तो हम लोग अज्यूम करेंगे कि ये जो पैसा है ये फर्स्ट अप्रैल के बाद आया है, नो डाउट चलता है, due date of filing of return तक कभी भी मंगवाओ, और थर्टीएथ सितंबर के बीच में आया तो हम लोग ये अजम्पशन लेंगे अभी यहां पर और आंसर निकालेंगे कि ये due date of filing of return के पहले आ चुका है। देयरफॉर अब हमारे पास बाइफर्केशन है, कैसा, 150 लाख प्लस 20 लाख ऐड करो, 170 lakh will be eligible for 0.06%, उसका आंसर आता है 10.2 लाख, बराबर। और ये जो 30 लाख है इस पर आपको कितना परसेंट के हिसाब से डीम्ड इनकम दिखानी पड़ेगी, 0.08, मतलब 8%। तो 10.2 प्लस कितना आता है वो, एक सेकंड, 30 लाख का 0.08, 2.4, 10.2 plus 2.4 will give you 12.6 का answer. Therefore ABN company can declare the income as 12.6, that is 12,60,000 rupees without getting the books of accounts audited. समझ में आया क्या? सिंपल है यार, इस पे 6%, इस पे भी 6% और इस 30 लाख पे आपको लग जाएगा कितना, बोलिए।
आठ परसेंट। अब दूसरी कंपनी कौन सी थी, मतलब दूसरा फर्म कौन था उसमें? PQN कंपनी। अब PQN कंपनी तो वैसे भी वैसे भी किसी प्रेजम्पटिव इनकम के लिए एलिजिबल नहीं है, तो वो जितना भी प्रॉफिट दिखा रहा है 4.5 lakhs as per the books of accounts, वो ही उसका प्रॉफिट होएगा, और क्या। अरे यस और नो यार, उसके लिए तो वैसे भी प्रेजम्पटिव इनकम एप्लीकेबल नहीं है। देयरफॉर इसका आंसर क्या आएगा? 12.6 and 4.5 and the answer is A. Check कर लो, आपको चाहिए तो बाद में। इसका आंसर ए है, आपको चेक करना है, आप चेक कर सकते हो बाद में। सेकंड का आंसर इज ए। क्लियर है? That is ABN company will show the business income as 12.6 and PQN company will show the business income as 4.5 without getting the books of accounts audited. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the business income to be declared by LMN company for AY 2021 assuming that the firm wishes to make maximum tax saving without getting its books of accounts audited? तो अब LMN कंपनी के लिए वही काम करना है जो ABN कंपनी के लिए किया था। चलिए देखते हैं LMN कंपनी का क्या सीन है। LMN कंपनी है एक बिजनेस ऑफ प्लाइंग, हायरिंग और लीजिंग गुड्स कैरेज। तो इसके लिए कौन सा सेक्शन एप्लीकेबल है? 44AE। अब 44AE इसके लिए एप्लीकेबल है, तो अब ये क्या करेगा? अब ये 44AE के हिसाब से कैलकुलेशन करेगा और क्या। अब सुनो जरा बहुत ज्यादा ध्यान से, अगर आपका व्हीकल का वेट, इसके पास पूरे साल में 10 से ज्यादा व्हीकल नहीं है, चेक कर लेना, तीन प्लस दो पांच छह सात आठ नौ दस, टोटल मैक्सिमम दस व्हीकल है, उससे ज्यादा नहीं है, चेक कर लेना क्वेश्चन के अंदर। मैं उम्मीद करता हूं आपने सब क्वेश्चन वोश्चन चेक किया है पहले। तो अब अगर 12,000 किलो से ज्यादा वजन है व्हीकल का, कितना? 12,000 किलो से ज्यादा व्हीकल का वजन है, 12,000 नहीं 12,000 से ज्यादा वजन है, तो 1000 rupees per ton per month per vehicle. और अगर 12,000 किलो तक वजन है तो 7,500 पर मंथ पर व्हीकल। अब मैं आपको बताता हूं इसका आंसर क्या आएगा। ये व्हीकल 8,000 किलो की है, ये 9,000, ये 10,000, ये 11,000, ये 12,000, तो 1 2 3 4 5, ये पांचवे तक, ये जो 12,000 किलो वाली है वो भी 7,500 रुपया पर मंथ पर व्हीकल के हिसाब से कैलकुलेशन होएगा। क्लियर है? क्लियर है? उसमें भी डेट ऑफ परचेज देखने का, date of put to use नहीं देखने का। जितने महीने आप ओनर हो उतने महीने की आपकी डीम्ड इनकम होगी, कब आपने उसको यूज किया उससे कोई लेना देना नहीं है। देयरफॉर मैं ओरली कैलकुलेशन बता रहा हूं, मैं लिख नहीं रहा हूं। आपको चाहिए तो आप वो कैलकुलेशन कहीं पर मेंशन कर सकते हो अपने नॉलेज के लिए। दैट इज, ये व्हीकल का कितना कैलकुलेशन आएगा, ये 8,000 किलो की है तो इसका 7,500 रुपया पर मंथ, तो 7,500 बोर्ड पे देखते रहो, into three into eleven months, check करो मई से लेकर मार्च, 7,500 into three into eleven months, answer आएगा 247,500।
इसका साढ़े सात हजार into two into nine months, जुलाई से लेकर मार्च। ये नहीं चेक करने का, date of put to is irrelevant है, ओनरशिप कभी खरीदा वो इंपॉर्टेंट है। साढ़े सात हजार into one into eight, अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च, आठ महीने। साढ़े सात हजार into one into seven, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च। साढ़े सात हजार into one into five, November December Jan Feb March. Clear है? और इसका कैसे आएगा? तेरह हजार किलो है तो वन थाउजेंड पर टन, तो इसका आ जाएगा तेरह हजार रुपया पर व्हीकल। एक टन का एक हजार है तो तेरह हजार किलो है तो तेरह हजार रुपया आ जाएगा। तेरह हजार into two into four months आ गया। अबे आया क्या? अब जो भी आंसर आया वो आएगा six thirty six five hundred, बराबर। आंसर वो नहीं है, आंसर वो नहीं है। आंसर क्या है बताता हूं। अब ये एलएमएन कंपनी, एलएमएन कंपनी क्या है? एलएमएन कंपनी है तुम्हारी एक प्लाइंग वाली, गुड्स कैरेज वाली कंपनी, एंटिटी। तो इसको यहां पर प्रिजम्पटिव इनकम फॉलो करने के साथ साथ ये डिडक्शन भी मिलेगा। 44 एडी और 44 एडीए में सैलरी और इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिलता है, जाकर चेक कर लेना अपनी रिस्पेक्टिव बुक्स। लेकिन तुम्हारे इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर 44 ए में सैलरी और इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा। अगर आप उसको क्या करोगे, दो लाख रुपया माइनस कर दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, six thirty six five hundred minus दो lakh, and the answer will come to four thirty six five hundred and the answer is C. You can check the answer. Justification में जान निकल जाएगी तुम्हारी। Answer is C. तो पांच व्हीकल पे साढ़े सात हजार के हिसाब से deemed income multiply by number of months, multiply by number of vehicles, और एक व्हीकल पे टन के हिसाब से तेरह हजार किलो है तो तेरह हजार टन, तेरह हजार रुपया, तेरह हजार किलो का। क्लियर है? और की पॉइंट क्या है इसमें दिमाग में रखने वाला पॉइंट ये है कि आपको यहां से क्या लेस करना था, दो लाख रुपए का प्रिजम्पटिव इनकम, जो आपको पहली कंपनी के लिए 44 एडी में नहीं मिलता है डिडक्शन, उसका 44 एडीए में भी नहीं मिलता है, 44 एई में मिलता है, चेक कर लेना जाकर। क्लियर है? ये बहुत ही चिंदी क्वेश्चन है। What is the income to be declared by X Y and company under the head PGBP for AY 2021, assuming that the firm wishes to make maximum tax saving again without getting its books of accounts audited? अब इसको भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट नहीं करना। इंटीरियर डेकोरेटर है, पचास लाख तक का टर्नओवर है, तो बहुत सिंपल है, पचास लाख का fifty percent and the answer is पच्चीस लाख। उस पर ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आंसर इज सी, चेक कर लेना। क्लियर है?
And last MCQ in question number 1, would your answer to sub part 3 and 4 change? क्या आपका आंसर चेंज होगा if the firm decide to get their books of accounts audited? The answer is definitely yes, change होएगा। अगर बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट करवाऊंगा तो आंसर बदलेगा, डेफिनेटली बदलेगा। Therefore the answer is yes, there would be change in answers to both sub part 3 and sub part 4। दोनों में चेंज आएगा, दोनों में बदलाव आएगा अगर बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट करवाए। यहाँ पर कितना है, 636, 436, 500 है, बराबर। और इसका एक्चुअल प्रॉफिट कितना है, 4.1 है, तो चेंज करेगा। यहाँ पर भी एक्चुअल प्रॉफिट 25 लाख नहीं है, 20 लाख है, ये भी चेंज करेगा बुक्स ऑफ अकाउंट्स अगर ऑडिट करवाएगा तो definitely it would change. Therefore, I request you all to go through the entire question once again. It's a beautiful question. And then we'll move on to what? Question number 2. Question number 2 की तरफ बढ़ेंगे फिर हम लोग, ठीक है। मजा आया कि नहीं? नहीं तो इस जस्टिफिकेशन में देखो 18 मिनट में मैंने अपना भाषण वाषण इंट्रोडक्शन देकर सब खत्म कर दिया जस्टिफिकेशन। नहीं तो आप सोचते बैठोगे, आप 10 लोगों को पूछोगे, 50 लोग गलत आंसर देंगे। इससे अच्छा मैं सोचा मैं खुद ही आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। अब ये पहले पढ़ना होगा आपको पूरा पैराग्राफ, तो पढ़ लेता हूँ। Mister Hari, a property dealer, sold a building in the course of his business to his friend Mister Rajesh, who is a dealer in automobile spare parts, for 100 lakhs on 1/1/2020 when the stamp duty value was 120 lakhs. The agreement was, however, entered into on 1st September 2019 when the stamp duty value was 105 lakhs. Mr. Hari has received a down payment of 15 lakh by NEFT from Mr. Rajesh on the date of agreement. Mr. Hari has purchased the building for 50 lakhs on 12th of July 2018. अब एक नया बंदा आता है मिस्टर रवि। ये हरीश, हरी और राजेश की कहानी खत्म, अब रवि और वलीश। Mister Ravi, a retail trader, sold a residential house to Mr. Valish, a wholesale trader, for 50 lakhs on 1/2/2020 when the stamp duty value was 70 lakhs. The agreement was, however, entered on 1st of August 2019 when the stamp duty value was 55 lakhs. Mr. Ravi has received a down payment of 5 lakh by cross check from Mr. Valish on the date of agreement. Mr. Ravi has purchased a building for 32 lakhs on 17th of August 2018. Based on the above, choose the most appropriate option to the questions given below. Chalo theek hai. There are again 4 to 5 questions over here. We need to answer one by one. What is the amount of income chargeable to tax in the hands of Mr. Hari in respect of above transaction and under which head it is taxable? Mr. Hari के लिए दो आंसर देना अपने को। पहले कि कितना उसके हाथ में इनकम टैक्स होगी, what is the amount of income chargeable in the hands of Mr. Hari, and second is under which head it will be taxable. ठीक है, तो सबसे पहले एक चीज दिमाग में रखना, Hari is a trader in property, वो डीलर है प्रॉपर्टी का, तो उसकी इनकम तो पीजीबीपी ही होगी, बराबर। अब ये पता लगाना है कि कितनी पीजीबीपी होगी।
अब यहां कौन सा सेक्शन एप्लीकेबल होगा पता है आपको? अब पीजीबीपी इनकम है तो यहां पर 50 सी एप्लीकेबल नहीं हो सकता, यहां पर एप्लीकेबल करवाना होगा 43 सीए। क्या एप्लीकेबल करवाना होगा आपको? 43 सीए, जो एग्जैक्टली 50 सी जैसा ही है। फर्क क्या है? 50 C is for capital assets का transfer and 43 CA is for the transfer of what? A property which is a stock in trade. और 50 सीए कहां पर है? 50 सी आपको कैपिटल गेन्स के चैप्टर में मिल जाएगा। और 43 सीए कहां मिल जाएगा? अपनी बुक के अंदर आपको मिल जाएगा in the chapter of taxation of gifts, taxation of gifts में मिल जाएगा। तो अब चलो देखते हैं यहां पर क्या हो रहा है। मिस्टर हरी की इनकम तो पीजीबीपी, अब कितनी है वो पता लगाना है। तो मिस्टर हरी ने सबसे पहले कितने में बेचा है? 100 लाख में। कब बेचा? 1/1/2020। उस दिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी थी? 120 लाख। बहुत बारीकी से देखना, जिस दिन ये बेचा, sold a property for 100 lakhs when stamp duty value was 120 lakhs. The agreement was however entered into on 1/9/2019 when the stamp duty value was 105 lakhs. Agreement पहले हो चुका था, ठीक है। तो डेट ऑफ अग्रीमेंट क्या है? 1/9/2019। उस दिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी है? 105 लाख। आगे जाकर बढ़ गई। कुछ याद आ रहा है? एक प्रोवाइजो है 43 सीए और 50 सी दोनों के अंदर। याद करो कि अगर डेट ऑफ अग्रीमेंट पहले हो रहा है और ट्रांजैक्शन आगे जाकर हो रहा है और डेट ऑफ अग्रीमेंट के दिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है और आगे जाकर बढ़ जाती है, तो आप अग्रीमेंट के दिन की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू लोगे अगर आपने पैसा अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे ही ड्राफ्ट, ईसीएस या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से लिया है, वो भी अग्रीमेंट के दिन या उससे पहले, और पार्शियल पेमेंट रिसीव किया है तो भी चल जाएगा। इतनी बारीक पॉइंट्स पर देखो, मैंने लिखवाया हूं, इससे डब्बा है तुम्हारी टेक्स्ट समरी के अंदर, उस पर आपने एग्जांपल लिखा है, चेक करना। देयरफॉर अग्रीमेंट कभी हुआ? फर्स्ट सितंबर 2019। उस दिन कितनी वैल्यू थी? 105 लाख। अच्छा, कुछ अग्रीमेंट या अग्रीमेंट के दिन, बोर्ड पे देखते रहो, मेरी सिर्फ शक्ल देखना ही मत मेरी। क्या अग्रीमेंट के दिन या उससे पहले कुछ पैसा रिसीव किया अकाउंट पे, चेक, बैंक ड्राफ्ट, ईसीएस या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड में एनईएफटी एनईएफटी आ जाता है? यस, रिसीव किया है। कितना? 15 लाख। देयरफॉर ये अग्रीमेंट डेट है, उस दिन 105 लाख रुपए की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है और इस डेट इस डेट इस डेट के दिन ही उसने 15 लाख रुपया क्या ले लिया है? 15 लाख रुपए का उसने क्या ले लिया है? एडवांस ले लिया है। देयरफॉर आगे जाकर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू अगर बढ़ती है तो उसको इग्नोर करने का। Therefore for this this question, for this person, the stamp duty value is 105 lakhs, and because the stamp duty value is 105 lakhs, the sale consideration is 100, and because the stamp duty value is not more than 105% of the sale consideration, 43 CA is not applicable. क्या लिंकिंग बनाया, जबरदस्त क्वेश्चन है यार, जबरदस्त, दिल खुश हो गया पढ़ के। आज ही आया आरटीपी, आज ही मैंने एनालिसिस कर दिया सारों का, कल तक आपके यूट्यूब चैनल पे मोस्टली कल या परसों तक आ जाएगा। आज ही आया आरटीपी 14 तारीख को।
देयरफॉर कैसे इसका एनालिसिस करोगे? ये अग्रीमेंट डेट है, उस दिन स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 105 लाख। हाँ, क्या उस दिन आपने पैसा अकाउंट पे चेक, बैंक ड्राफ्ट या ईसीएस या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से लिया है? हाँ लिया है ना, सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड में एनईएफटी आ जाएगा, लिया है तो फिर आपको आगे जाकर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू बढ़ जाती है तो भी चिंता करने की जरूरत नहीं। देयरफॉर आप इसको क्या कर दो, इसको लॉक कर दो 105 lakhs, but 105 lakh of stamp duty is not more than 105%, it is exactly 105%. 43 CA और 50 CA एप्लीकेबल करने के लिए स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू और एक्चुअल कंसिडरेशन में 105% से ज्यादा का डिफरेंस होना चाहिए यहां पर exactly. Therefore, in this case, the sale consideration will be 100 lakhs and the cost is 50 lakhs, and therefore the answer for first question is 100 minus 50, that is 50 lakhs is taxable as what? As PGBP. Answer क्या है? 50 lakh is taxable as PGBP and the answer is C. You can check in the answers later on. The answer is C. जबरदस्त क्वेश्चन, जबरदस्त। बढ़ो आगे, दिमाग लगाना पड़ता है भाई, ऐसा ही नहीं आता एमसीक्यू बस उठा के लिख दो कुछ भी, दिमाग लगाने वाले एमसीक्यू है ये। Second, is any amount taxable in the hands of Mister Rajesh in respect of the above transaction? Rajesh कौन है? राजेश बायर है। अब मैं बिना पढ़े आंसर दूंगा। बायर के हाथ में पता है, बायर के हाथ में अगर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का डिफरेंस है between stamp duty and the sale consideration, plus अभी एक और कंडीशन देखना है फिफ्टी सिक्स टू टेन के अंदर भी कि सिर्फ डिफरेंस पचास हजार से ज्यादा नहीं होना चाहिए, एक सौ पांच परसेंट से ज्यादा का भी डिफरेंस होना चाहिए, तो ही बायर के हाथ में भी वो गिफ्ट माना जाएगा। देयरफॉर यहाँ इसका आंसर बहुत सिंपल है, अगर फर्स्ट आंसर आता है तो सेकंड ऑटोमेटिकली आ जाएगा। No, the amount is not taxable in the hands of Mister Rajesh. Reasoning क्या है? Because the difference between the sale consideration and the stamp duty is not more than hundred five percent, वो भी एक सौ पांच परसेंट से ज्यादा होना जरूरी है, तो ही गिफ्ट टैक्सेबल होता है। जाकर चेक करना अपने गिफ्ट टैक्सेशन ऑफ गिफ्ट के चैप्टर में। Third MCQ, what is the amount of income chargeable to tax in the hands of Mister Ravi in respect of the above transaction, under which head is it taxable? अब मिस्टर रवि की बात करते चलो, मिस्टर रवि किधर है भाई? इधर है रवि। रवि तो भाई ट्रेडर नहीं है भाई, रेसिडेंशियल हाउस ट्रेडर, वो कुछ रिटेल ट्रेडर है और उसने अपना घर बेचा, तो वो उसके लिए कैपिटल गेन्स है, ठीक है। फिर से अपने को देखना पड़ेगा अग्रीमेंट की डेट क्या है। अग्रीमेंट की डेट है फर्स्ट अगस्त दो, बहुत बारीकी से देखना, फर्स्ट अगस्त 2019। तभी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी थी? पचपन लाख, बाद में बढ़ गई नो डाउट। आपने कितने में बेचा? पचास लाख। लेकिन कंडीशन सिर्फ ये नहीं है, कंडीशन आपको ये देखना है कि अग्रीमेंट के दिन या उससे पहले आपको पैसा रिसीव करना है अकाउंट पे ही चेक। अब असेसी ने क्या रिसीव किया? Mister Ravi has received a down payment of five lakh by cross cheque. गलती हो गई, गलती हो गई, क्रॉस चेक नहीं चलेगा। There is a difference between a cross cheque and account payee cross cheque. गलती हो गई। देयरफॉर अब इसको क्या करना पड़ेगा, इसका कॉन्सिक्वेंस बेयर करना पड़ेगा। कॉन्सिक्वेंस, अब इसको क्या, अब 55 लाख का स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू नहीं मिलेगा, अब इसका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 70 लाख, और अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू 70 लाख, एक्चुअल कंसिडरेशन 50 लाख, यहां पर अकाउंट पे ही होना चाहिए, क्रॉस चेक नहीं चलेगा।
अकाउंट पे चेक या अकाउंट पे ड्राफ्ट, ईसीएस या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड में अगर मेंशन्ड है तो उसमें जो भी मेंशन है, भीम यूपीआई जो भी छह सात है, अभी याद नहीं एग्जैक्टली मुझे भी, यहाँ गड़बड़ हो गई उससे। क्या पॉइंट पकड़ रहे देखो ना, जबरदस्त यार। तो अब इसकी सेल कंसिडरेशन कितनी माननी पड़ेगी? दिस कंपेयर टू 55 नहीं, compare to 70 and the difference. ये 70 लाख रुपए का कैपिटल गेन्स है, कभी बेचा 1 टू 2020, खरीदा कभी था 2018 में, तो यहां से लेकर यहां तक अगर आप गिनो तो 24 मंथ से कम होता है, तो ये माना जाएगा 70 माइनस 32, 70 लाख का सेल कंसिडरेशन मानेंगे, बिकॉज दिस और this whichever is higher, minus 32 will come to 38 lakhs का short term capital gains. Check करो, answer is C, answer is C. पीछे सब आंसर दिया गया, नीचे चेक करना बाद में। 38 लाख का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स मान के चलेंगे आप इसको, ठीक है। अभी चौथा क्वेश्चन बहुत इजी है, पांचवा भी बहुत इजी है। Is any amount taxable in the hands of Mister Valish? Yes, Valish के हाथ में कितना टैक्सेबल हो जाएगा? 70 माइनस 50, क्या 50,000 से ज्यादा है? जरूर ज्यादा है। 70 और 50 के बीच में क्या 105% से ज्यादा का फर्क है? जरूर 105% से ज्यादा का फर्क है। Therefore 20 lakh will be taxable as IFOS. Simple है, बहुत सिंपल है। सामने वाले के हाथ में 20 लाख रुपए टैक्सेबल एज आईएफओएस, 20 लाख, 70 माइनस 50 का difference. Clear? And last but not least, Rajesh और वलिश जो खरीद रहे हैं घर, राजेश किससे खरीद रहा है? हरी से। वलिश किससे? और दूसरा जो भी बंदा है, कौन है वो, क्या नाम है उसका पता नहीं यार, छोड़ो जो भी है, क्या फर्क पड़ता है। दूसरा रवि है। ये राजेश इससे खरीद रहा है और वलिश इससे खरीद रहा है। क्या इन दोनों को टीडीएस काटना पड़ेगा, ये पूछ रहा है ये। क्या इन दोनों को टीडीएस काटना पड़ेगा? द आंसर इज यस, काटना पड़ेगा। क्यों सर, क्यों काटना पड़ेगा बताता हूं मैं, कितना बारीक पॉइंट है उसके अंदर भी वो भी बताता हूं। सर ये राजेश को टीडीएस काटना पड़ेगा? काटना पड़ेगा। क्यों? 100 लाख की प्रॉपर्टी खरीद रहा है भाई, टीडीएस नहीं काटेगा 194 आईए में। सर ये ये तो 50 लाख की खरीद रहा है सर, इसको क्यों काटना पड़ेगा? 50 लाख की खरीद रहा है तो भी काटना पड़ेगा, 50 लाख से कम होगा तो काटना अलाउड नहीं है। 194 आईए चेक कर लेना, एग्जैक्ट 50 लाख पे भी टीडीएस काटना है आपको। 194 आईए, 1%, 1% इमूवेबल प्रॉपर्टी, 50 लाख से कम होगा तो टीडीएस काटने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। समझ आया क्या कुछ? कुछ पल्ले पड़ा दिमाग तुम्हारा? ये है आपका क्वेश्चन नंबर 2। तो इसका आंसर क्या है? Yes, tax is deductible at source by mister Rajesh. Mister Rajesh क्यों काटेगा? क्योंकि 100 लाख की प्रॉपर्टी खरीद रहा है। मिस्टर वलिश क्यों काटेगा? एग्जैक्ट 50 लाख है तो भी। और जब तुम टीडीएस काटते हो ना तब स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू नहीं देखने का रहता है, तब एक्चुअल प्रॉपर्टी। आप अपनी नोट्स के अंदर जाकर देखना, वहां लिखा हूं मैंने stamp duty value has no relevance under this section, जाकर चेक करना अपनी 194 आईए की नोट्स, ठीक है, एक बार देख लो। फिर हम लोग बढ़ते हैं अपने तीसरे एमसीक्यू की तरफ, ठीक है।
आगे बढ़े, मजा आ रहा है कि नहीं? नीचे कमेंट्स है मेरे को बहुत सारे। Did you like the lecture, did you like the justification? अगर मुझसे कोई जस्टिफिकेशन में गलती हो गई, इंसानों में भी, आपका क्या व्यू है वो भी आप बता सकते हो बेटा। ना ये भी एक बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, जबरदस्त मतलब जबरदस्त, out of the world, calculator वैलकुलेटर, दिमाग दिमाग सब सब सामने रखना। The following are the particulars relating to four Indian companies, namely A Limited, B Limited, C Limited and D Limited. ये चार कंपनी का डेटा दिया इन्होंने अपने को, ठीक है। यहाँ पर देखो A, B, C and D, ठीक है। अब इन्होंने क्या बोला है कि पहले ना थोड़ा सा इस पे नजर मार लो, ठीक है। ए लिमिटेड क्या है, फर्स्ट सितंबर को फॉर्म हुई है, ये फर्स्ट नवंबर को फॉर्म हुई है। इसका मेन ऑब्जेक्ट क्या है, कहाँ पर है प्लेस, उनका प्लांट एंड मशीनरी का वैल्यू, उनका जीटीआई ग्रॉस टोटल इनकम, उन्होंने कुछ एम्प्लॉयज को हायर किया है, ठीक है। और यहाँ पर भी सी लिमिटेड और डी लिमिटेड का टर्नओवर का डेटा दिया है और बहुत सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो एक बार आपको पहले अच्छे से देखना होगा, जैसे कि मैंने आपको फिर से कह रहा हूँ कि आप ये मेरे साथ पढ़ नहीं रहे हो, आप मैं आपको जस्टिफिकेशन दे रहा हूँ, आप पढ़ चुके हो ये सब, और उसके बाद अगर आपको कोई आंसर समझ नहीं आ रहा है और उसका डिटेल जस्टिफिकेशन चाहिए तो आप मेरी तरफ आ रहे हो, ठीक है। और एक बार हर किसी को ये देखना चाहिए, दो तीन बार भी देखोगे तो बहुत सारी चीजें इसमें रिवाइज होगी। तो अब इसके बेसिस पर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पहले क्वेश्चन का आंसर आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। What would be the tax liability of B Limited for AY 2021, that is PY 1920, if it avails the beneficial tax rates under the special provisions inserted by Taxation Laws Amendment Act 2019 in the Income Tax Act 1961? पता है लास्ट ईयर गवर्नमेंट ने इनकम टैक्स अमेंडमेंट लॉस लाए थे कुछ सितंबर में, उसके बाद उसको चेंज किया गवर्नमेंट ने। मैंने आपको रिवाइज्ड वाला भी करवाया हूँ, स्टैट्यूटरी अपडेट्स देखो, 115 B double A, 115 B A B, याद आ रहा है कुछ दुनिया में तुमको? खून खोलेगा मेरा, उस हिसाब से कंप्यूट करने बोल रहा है। What would be the tax liability of B Limited for AY 2021 if it avails the beneficial tax rates under the special provisions inserted by Taxation Laws Amendment Act 2019 in the Income Tax Act 1961 by fulfilling the conditions specified thereunder? Assume the gross total income reflects the computation under the special provisions. Answer तो तुम्हारा चांस ही नहीं है, 90% लोगों को इसका आंसर आएगा ही नहीं। आएगा तो I really appreciate. B Limited का आंसर निकालने का अपने को, अज्यूमिंग that कि वो स्पेशल टैक्स रेट्स फॉलो कर रहा है। अब अपने को पहले पता लगाना पड़ेगा इसके लिए कौन सा स्पेशल टैक्स रेट्स एप्लीकेबल है। अब इसका फॉर्मेशन कभी हो रहा है, फॉर्मेशन नवंबर 2019 में हो रहा है, ठीक है। तो अगर किसी का फॉर्मेशन फर्स्ट अक्टूबर 2019 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 के बीच में हुआ है और उस पीरियड में अगर कंपनी फॉर्म होती है और मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर देती है तो उसको 115 बी ए बी का बेनिफिट मिलेगा, जिसमें उसको 15% का टैक्स रेट है plus 10% surcharge always plus 4% cess always. तो सब कुछ मिला के 17.16 का इफेक्टिव टैक्स रेट लगेगा। याद आ रहा है? तो ये असेसी उसी में फॉल करता है। देखो अक्टूबर के बाद इसने फॉर्म किया है कंपनी को, मैन्युफैक्चर भी कर रहा है, अपैरल मैन्युफैक्चर कर रहा है, ये अपने में एक अलग इंपॉर्टेंस है, इसका थोड़ी देर में पता चलेगा। और वारंगल तेलंगाना में मैन्युफैक्चर कर रहा है, इसका अपने में एक अलग इंपॉर्टेंस है, थोड़ी देर में पता चलेगा। चार करोड़ इसकी value of plant and machinery है, 2.8 करोड़ उसका जीटीआई है, नए एम्प्लॉइज है। अभी इसका मेरे को टर्नओवर पता लगाना है, ठीक है, सॉरी इसका मेरे को क्या पता लगाना है, इसका मेरे को टैक्स लायबिलिटी पता लगाना है। क्वेश्चन पढ़ो, देखो क्या पूछ रहा है, what would be the tax liability of B limited if it avails the beneficial provision of tax rates. तो उसकी टैक्स लायबिलिटी क्या होगी बता रहा हूं, निकाला है आप लोगों ने, चलो बताता हूं। 2.8 करोड़ का उसका जीटीआई है, बराबर, जीटीआई उसका 2.8 करोड़ का है। और यहाँ नीचे लिखा गया भाषण के अंदर, assume that the GTI income reflects the computation under the special provision, मतलब जीटीआई ऐसे निकाला गया है जैसे आप स्पेशल प्रोविजंस के लिए इनकम कंप्यूट कर रहे हो ना, वैसे जीटीआई निकाला गया है, ठीक है। तो अब सुनो जरा बहुत बारीकी से, आंसर कैसे आएगा, बहुत आराम से सुनना पड़ेगा पागल लोग। जो भी 115 BAB फॉर, मैं बी लिमिटेड की बात कर रहा हूं, इसके लिए कौन सा सेक्शन एप्लीकेबल है, 115 BAB, BAB, B double A नहीं। जो भी 115 BAB फॉलो करता है उसका टैक्स रेट 15%, सरचार्ज 10% ऑलवेज, 4% एजुकेशन सेस ऑलवेज। तो 17.16 इफेक्टिव रेट तुम्हारा टैक्स रेट हो जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज, तुमको बहुत सारे डिडक्शंस गवर्नमेंट मना कर देती है, जैसे एडिशनल डेप्रिसिएशन मना कर देगी, जैसे तुमको 32 एडी मना कर देगी, जैसे तुमको 35 के बहुत सारे सेक्शंस, 35 एडी चैप्टर 6 ए के अंदर प्रॉफिट लिंक डिडक्शंस मना कर देगी, लेकिन 80 जे जे डबल ए अलाउ करेगी, जाकर चेक करना, 80 जे जे डबल ए अलाउ करेगी, जाकर चेक करना। 80 जे जे डबल ए क्या है, 80 J J double A is for additional employees. और उसमें क्या है कि जो भी एम्प्लॉय का पर मंथ का एमोल्यूमेंट पच्चीस हजार के अंदर है, उनको 30% ऑफ एडिशनल वेजेस का उनको बेनिफिट मिलेगा, provided the employees are employed in the financial year for more than 240 days and apparel business में it has to be 150 days। याद करो, नहीं याद आ रहा है तो मैं बताऊंगा, मैं सब लेके आता हूं साथ में अपने। पढ़ाई करना चाहिए इंसान को।
eighty J J double A. क्या बेनिफिट है sir? Thirty percent of additional employee cost deduction मिलेगा। अच्छा, does not include an employee whose emoluments is greater than 25,000 rupees, नहीं मिलेगा। Plus employee has to be employed for more than, अगर वो less than 180 240 days है, less than 240 days के लिए employed है तो नहीं मिलेगा। लेकिन अपैरल बिजनेस में अगर 150 दिन भी एम्प्लॉयड है तो भी चल जाएगा। इसीलिए ये इस प्रोविजन के अंदर अपैरल का इतना बड़ा इंपॉर्टेंस है बेटा। यहां पर कभी बिजनेस शुरू हुआ फर्स्ट नवंबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, कितने दिन होते हैं काउंट करो। नवंबर 30, दिसंबर 31, जैन 31, फेब 29 और मार्च 31, 152 डेज होते हैं, इसलिए बच गया। अब पैरल बिजनेस है, अगर कोई और बिजनेस होता ना इसको बेनिफिट नहीं मिलता, जहां चले यहां से तो बेनिफिट मिलेगा। अब अपने को क्या करना पड़ेगा, अपने को इसका बेनिफिट ढूंढना पड़ेगा। कैसे ढूंढेंगे? यहाँ पर दो किस्म के एम्प्लॉयज है। टोटल हजार एम्प्लॉयज को एम्प्लॉय किया है, उसमें से 500 एम्प्लॉयज को 24,000 एमोल्यूमेंट है और 500 एम्प्लॉयज को 26,000 एमोल्यूमेंट है। ये 26 वाले को तो सीधा बाहर करो, उसके लिए डिडक्शन नहीं है। 24 वालों को मिलेगा। कैसे मिलेगा? काउंट करो, कैलकुलेटर उठाओ, चौबीस हजार, चौबीस हजार इंटू पांच सौ एम्प्लॉय कितना होता है, जो भी होता है, मल्टीप्लाइड बाय पांच महीना, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, मल्टीप्लाई बाय पांच महीना, टोटल छह करोड़ रुपया कुछ आता है। उसका थर्टी परसेंट तेरे को डिडक्शन मिलेगा, मतलब एक करोड़ अस्सी लाख। चौबीस हजार मल्टीप्लाई बाय पांच सौ एम्प्लॉय, छब्बीस हजार वाले एम्प्लॉयज को नहीं मिलता है बेनिफिट। चल भाग यहाँ से। आ गया अबे, अबे रवि आ गया फिर से। एक सेकंड ना बेटा, ये दिमाग खराब कर रहा है मेरा बुक। हाँ, चौबीस हजार इंटू पांच सौ into how many months, November, December, January, February, March. Apparel business इसलिए बच गया, दूसरा बिजनेस नहीं मिलता, लात मार के भगा देते। 240 दिन चाहिए फिर बिजनेस में कम से कम एम्प्लॉय, ऐसा नहीं दो दिन के लिए एम्प्लॉय को रखा और थर्टी परसेंट एडिशनल बेनिफिट नहीं, 240 दिन रखना पड़ेगा अपैरल बिजनेस के लिए, 150 दिन, तो एडिशनल बेनिफिट मिलेगा चैप्टर सिक्स में। और ये बेनिफिट आपको वन वन फाइव बी वालों को भी मिलता है। ये इकलौता प्रॉफिट लिंक डिडक्शन है जो वन वन फाइव बी वालों को भी मिलता है। तो ये कितना आता है, वन करोड़ एटी लाख। यहाँ पर कितना है, टू पॉइंट एट करोड़ है। टू पॉइंट एट करोड़ माइनस वन करोड़ एटी लाख कितना होता है बेटा, वन करोड़। ये 2.8 करोड़ है, इसका आंसर वन करोड़ एटी लाख आता है। तो माइनस करूंगा इसमें से तो कितना आएगा, वन करोड़ आएगा। अब उस पर पंद्रह परसेंट टैक्स लगाओ, दस परसेंट सेस लगाओ, चार परसेंट एजुकेशन सेस लगाओ, सरचार्ज सेस, ये सब लगाओ, तो आंसर आएगा सत्रह लाख सोलह हजार रुपए। और आंसर इज डी. जाकर चेक कर लो अपने सोल्यूशन में, आंसर इज डी, उसको डी होना चाहिए।
सर कभी सोचा आपने सब कुछ? ये सब भी आज आज सुबह आया आरटीपी 11 बजे मेरे को पता चला, 2 बजे मैंने रिकॉर्ड मार डाला इसको, एक घंटे में सब मैंने रैप अप मारा इसको। बोला जल्द से जल्द देता हूँ यार, वैसे ही बहुत लेट कर दिया आईसीआई ने आरटीपी देने में, और अपने को लेट करने की आदत नहीं है, तुमको पता ही है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। व्हाट, इसका जस्टिफिकेशन सब ढूंढते बैठोगे क्या जिंदगी में, पता नहीं चलेगा तुमको। शांति से देख लो उसको अच्छे से पहले, लेकिन खुद से ट्राई करो एक बार। What would be the tax liability of A Limited for AY 2021 if it avails the beneficial tax rates under the special provisions inserted by Taxation Laws Amendment Act 2019 in the Income Tax Act 1961 by fulfilling the conditions specified therein, assuming the gross total income same? मतलब अभी A Limited के लिए सेम चीज करना है, ठीक है। तो चलो A Limited के लिए सेम चीज करते हैं। अब A Limited के लिए क्या करना होगा, 4.9 करोड़ की उसकी टोटल इनकम है, ठीक है। अब A Limited किधर फॉल करता है, इसने कभी सेटअप किया है, इसने 1/9/2019, मतलब इसको 115 BAB का बेनिफिट नहीं मिलेगा, BAB का नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा 115 BAB? BAB के अंदर आपको फर्स्ट अक्टूबर 2019 या उसके बाद में सेटअप करना चाहिए था, इसने घाई घाई में सितंबर में सेटअप मार डाला तो, लेकिन इसको 115 BAA का बेनिफिट जरूर मिलेगा, जिसमें इस पे अभी 22% टैक्स, 10% सरचार्ज और 4% सेस का इसको टैक्स का बेनिफिट मिल सकता है। 22% टैक्स, 115 B double A, B double A, यहां पर बी ए बी था, यहां बी डबल ए प्लस, अब यहां पर ये स्टील बना रहा है, ठीक है। अब क्योंकि ये स्टील बना रहा है, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, 240 दिन नहीं होते हैं, बराबर। स्टील वालों के लिए 240 दिन अगर एम्प्लॉय अगर एम्प्लॉय करते हो तो आपको एटी जे जे डबल ए में बेनिफिट मिलेगा। तो यहाँ पर ये जो भाषण दिया है ना, ये सब कंफ्यूज करने के लिए दिया है। यहाँ पर इसका कुछ भी डिडक्शन तुमको नहीं मिलने वाला है। देयरफॉर यहाँ पर डायरेक्टली क्या करने का बेटा, 4 करोड़ 90 लाख लेने का कैलकुलेटर पे, उस पे 22% टैक्स लेने का, उस पे 10% सरचार्ज लगाओ और उस पे 4% सेस मारो, तो आंसर आएगा one crore twenty three lakhs thirty two thousand three hundred and twenty rupees. One two three three two three two zero, check कर लो, आंसर वही है। अरे वही है 100%। पॉइंट नंबर एक, आंसर को वही होना है भाई, और कुछ नहीं हो सकता है। क्लियर है? क्लियर है? क्वेश्चन नंबर थ्री, व्हाट, ये जबरदस्त क्वेश्चन है।
What would be the tax liability of A Limited and B Limited for AY 2021 if they do not opt for special provision inserted by Taxation Laws Amendment Act 2019? अगर ये स्पेशल रेट के लिए नहीं जाते, मतलब मेरे को 15% नहीं, मेरे को 25% नहीं, मेरे को नॉर्मल 30% टैक्स के हिसाब से बनना, assume that the gross total income reflects the computation under the special provisions, तो फिर उनकी टैक्स लायबिलिटी क्या होगी? अभी अपन ने क्वेश्चन नंबर 1 और 2 में कैसे किया, पहले बी के लिए अपन ने देखा अगर स्पेशल टैक्स रेट के लिए जाता है तो उसका कितना टैक्स आएगा, फिर ए के लिए देखा कि स्पेशल टैक्स रेट में जाएगा तो कितना टैक्स आएगा। अब बोल रहा है कि ए और बी अगर स्पेशल टैक्स रेट के लिए नहीं जाते, ऐसी नॉर्मल, तो फिर उनका टैक्स रेट कितना आएगा। तो मैं बताता हूँ, देखो ए का क्या आएगा, कैलकुलेटर उठाओ बेटा, 4 करोड़ 90 लाख रुपए की तो उसकी इनकम है, बराबर बराबर ना। ये वाला डिडक्शन तो उसको वैसे भी नहीं मिलने वाला है, क्यों? क्योंकि तेरे पास कम से कम एम्प्लॉय 240 दिन के लिए होना चाहिए, तो स्टील बनाता है, अपैरल तो नहीं बनाता है। हाँ, लेकिन अब इसको जो स्पेशल टैक्स के टाइम पे एक बेनिफिट नहीं मिला था वो यहाँ पर इसको मिलेगा। वो क्या बेनिफिट है? इस 10 करोड़ के ऊपर उसको 20% का, क्योंकि नई plant and machinery acquire and put to use किया है, तो इस 10 करोड़ पे उसको 20% का नई प्लांट एंड मशीनरी के हिसाब से एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलना चाहिए था, जो तेरे को नॉर्मली अगर तू 115 बी डबल ए में कंप्यूटेशन करता है तो नहीं मिलता है। तो देयरफॉर इसको अभी इसमें से 2 करोड़ रुपए का डिडक्शन मिलेगा, और क्या है, सिंपल एज that. Therefore 4 crore 90 lakh में से 2 करोड़ निकाल दोगे तो 2 करोड़ 90 लाख बचता है। अब जो 2 करोड़ 90 लाख है उस पर 30% टैक्स लगाओ, उस पर सरचार्ज भी नॉर्मली लगाओगे क्योंकि 2 करोड़ 90 लाख है तो सरचार्ज कितना आएगा, 7%, 1.07 से मल्टीप्लाई करो इंटू 1.04, तो इसका आंसर आएगा 96,81,360। एक आंसर होना चाहिए चारों में से, 96,81,360। अब दूसरा आंसर क्या है वो डिपेंड करता है, वो सी और डी में से ही कोई एक आंसर होना चाहिए, बराबर। कैसे आया मेरे को 96,81,360? देखो 4 करोड़ 90 लाख इन्होंने इन्होंने स्पेशल टैक्स रेट्स के हिसाब से कंप्यूटेशन किया है, बराबर। नीचे भी लिखा है that the gross total income is computed as per special tax rates, मतलब वहां पर इन्होंने एडिशनल डेप्रिसिएशन का डिडक्शन नहीं दिया, तो वो लो फिर और क्या। तो ये 10 करोड़ रुपए इसीलिए तो ये टाइम पास के लिए थोड़ी दिया भाई, इसीलिए तो दिया है 10 करोड़ के, का डेटा, तो ये एडिशनल डेप्रिसिएशन का डेटा मिलेगा तुमको, ठीक है। तो यहाँ से 2 करोड़ रुपए का नॉर्मल डेप्रिसिएशन मिलता है, एडिशनल नहीं मिलता है ना, तो एडिशनल भी लो तो 2 करोड़ 90 लाख आएगा, उस पर टैक्स लो 30% प्लस 7% सरचार्ज, क्योंकि अगर 10 करोड़ तक की टोटल इनकम है तो 7% सरचार्ज है, उस पर 4% सेस, तो 96,81,360। I hope you are done with this particular calculation. अब बी का करते हैं, बी का, बी का और जबरदस्त कैलकुलेशन देखो। सबसे पहले बी की टोटल इनकम कितनी है, 2 करोड़ 80 लाख, ठीक है, 2 करोड़ 80 लाख बी की टोटल इनकम है, उसमें से उसको वो 1 करोड़ 80 लाख का तो डिडक्शन मिलना ही है ना बेटा, बराबर। अरे हाँ या ना यार, वो मिलेगा ही उसको, बराबर। तो बचा कितना, 1 करोड़।
अब यहां पर बहुत बेनिफिट्स है, क्या बेनिफिट्स है मैं तुमको बताता हूं। ये 4 करोड़ पे सबसे पहले इसको 35% का हाफ मिलेगा। 35 क्यों? क्योंकि तेलंगाना वारंगल के अंदर इसने मैन्युफैक्चर किया है, और हाफ का को क्योंकि सितंबर में नवंबर में किया है। तो इस 4 करोड़ पे इसको सबसे पहले नॉर्मली 35% मिलना चाहिए, लेकिन इसको 17.5% मिलेगा। 70 लाख रुपए का वो टैक्स बेनिफिट है, ठीक है। सुन लो अच्छे से, एडिशनल डेप्रिसिएशन का 70 लाख कैसे है? 4 करोड़ पे 17.5%, 17.5 का को, क्योंकि अगर तुम तेलंगाना में जाकर मैन्युफैक्चर करते हो 2020 के पहले तो तुमको 35% बेनिफिट मिलता है, लेकिन तुमको अभी हाफ मिलेगा क्योंकि आपने 180 डेज से कम यूज किया है, बराबर। प्लस 70 लाख का बेनिफिट मिल रहा है एडिशनल डेप्रिसिएशन, ये दिमाग में रखना। प्लस तेरे को इधर 4 करोड़ पे 15% और मिलेगा। क्या सर 15% और क्या आएगा? 15% और आएगा 32 एडी का बेनिफिट, वो हाफ नहीं होता है। देयरफॉर तेरा टोटल इनकम नील से भी नीचे चला जाएगा। चेक करो, 2 करोड़ 80 लाख बराबर, उसमें से 1 करोड़ 80 लाख तो तेरे को वहीं मिल गया बराबर, फिर 70 लाख रुपए का तेरे को वो बेनिफिट मिल गया एडिशनल डेप्रिसिएशन का, और तेरे को 60 लाख रुपए का बेनिफिट मिल जाएगा 32 एडी का, तो तेरा माइनस थर्टी हो जाएगा। देयरफॉर यहां पर अगर तू नॉर्मल टैक्स में जाएगा ना तो तेरे को टैक्स लगेगा ही नहीं। Therefore the answer is going to be going to be what? Nil. 96 81 360 and nil, as simple as that. अरे क्लियर है पागल लोग, बहुत मेहनत किया मैंने एक एक आंसर निकालने के लिए। वैसे मेरे को इतना फटाफट हो गया है, इतना कोई टाइम नहीं लगा, बट स्टिल सोचना तो मुझे भी पड़ता है ना। Every question is new for me. खुद सोचो, तुम अगर बैठोगे तो इसमें 2-3 दिन बर्बाद कर दोगे। मत करो बेटा, मत करो, वर्थ नहीं होता। सेम क्वेश्चन तो एग्जाम में वैसे भी नहीं आने वाला है, प्रैक्टिस के लिए कर रहे हो आप। सेम टू सेम आ गया तो फिर तो क्या बात थी। अभी चौथा और पांचवा क्वेश्चन बहुत सिंपल है, इसमें कुछ है नहीं। What would be the quantum of penalty by C Limited under 270A, assuming that the under-reporting of income is not due to misreporting? Misreporting नहीं है तो मतलब ये अंडर रिपोर्टिंग है, तो उस पर 50% पेनाल्टी लगती है। And none of the additions made in assessment qualifies under 270A6. Assume C Limited has not opted for special provisions inserted by Taxation Laws Act 9 2019. तो C Limited का पेनाल्टी निकालना है और ये बोलना है कि उसने कुछ वो स्पेशल रेट्स ऑप्ट नहीं किया है। चलो देखते हैं कितनी पेनाल्टी आती है उसकी सी लिमिटेड की। अब सी लिमिटेड ने क्या गड़बड़ किया है, ये सी लिमिटेड का डेटा है, ठीक है। 1/4/2000 में सेटअप हुआ है, ट्रेडिंग इन लेदर तमिलनाडु, और ये कौन सा साल है, ये प्रीवियस ईयर 1920। तो जो असेसी प्रीवियस ईयर 1920 में उसके पिछले के पिछले साल का टर्नओवर अगर 400 करोड़ तक है, पिछले के पिछले साल मतलब 17-18, अगर वो 400 करोड़ तक है तो तुमको 25% टैक्स रेट है, नहीं तो 30%। यहाँ पर तुमको 30% टैक्स रेट लगेगा। चलो ठीक है, क्योंकि तेरा करंट ईयर प्रीवियस ईयर 1920, पिछले का पिछला साल इस प्रीवियस ईयर 17-18, तभी तेरा 499 करोड़ है, तो तेरे को 25% नहीं 30% के हिसाब से टैक्स लगेगा। अभी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ यार। ये इतनी इनकम रिटर्न में दिखाया, इतना प्रोसेस हुआ, इतना उसने फिर असेस हुआ। तो एक्चुअली में देखा जाए ना तो आपको कैसा सॉल्व करना है मालूम, tax on tax on under reported income plus processed income minus tax on processed. इस तरीके से आपको कैलकुलेशन करना है actually speaking. Therefore tax on under reported income कितनी है, आ, चार करोड़, ठीक है, चार करोड़ अंडर रिपोर्टेड है ना, बीस माइनस सोलह, चार करोड़ प्लस प्रोसेस कितनी पे हुई है, प्रोसेस सोलह पे हुई है, प्लस सोलह crore minus tax on what, minus tax on process सोलह करोड़। तो अभी ना कुछ फर्क नहीं पड़ता यार, तू बीस करोड़ पे टैक्स निकाल और फिर सोलह करोड़ पे टैक्स निकाल और फिर माइनस कर, आंसर वही आएगा। इससे अच्छा तो डायरेक्टली चार करोड़ पे टैक्स निकालना चलना। तो बीस करोड़ पे टैक्स निकालेगा तो तू क्या करेगा, thirty percent tax rate plus बारह परसेंट सरचार्ज, क्योंकि दस करोड़ के ऊपर इनकम है, यहां पर भी बारह परसेंट सरचार्ज, यहां पर भी चार परसेंट सेस, यहां पर भी चार परसेंट सेस, यहां पर भी थर्टी परसेंट टैक्स रेट, यहां पर भी, तो सेम ही दोनों जगह है, सब कुछ है, टैक्स रेट सेम है, सरचार्ज सेम है, एजुकेशन सेस सेम है। तो चार करोड़ पे डायरेक्टली टैक्स निकालना मगजमारी का को करता है। चार करोड़ पे थर्टी परसेंट, ठीक है, उस पे बारह परसेंट सरचार्ज, उस पे चार परसेंट सेस, तो वो आता है one three nine seven seven six double zero. एक सेकेंड, हाँ हाँ, उस पे फिफ्टी परसेंट, तो वो आता है six nine eight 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 double zero. एक सेकेंड, ये आंसर आता है। तो चार करोड़ पे डायरेक्टली टैक्स निकाल थर्टी परसेंट प्लस उस पर सरचार्ज मार बारह परसेंट का मार, क्योंकि तू इधर भी बारह परसेंट लेने का, इधर भी बारह परसेंट लेने का है, फिर माइनस करेंगे तो आंसर वही आएगा ना। डायरेक्टली बीस करोड़ माइनस सोलह करोड़ का टैक्स निकाल या डायरेक्ट, हाँ लेकिन अगर इधर आठ करोड़ आता है और इधर बीस करोड़ आता है तो तुम डायरेक्टली टैक्स नहीं निकाल सकते हो, क्योंकि फिर इधर सरचार्ज अलग आएगा, इधर सरचार्ज अलग आएगा। इन सब चीजों पे मैंने क्लास में बहुत बात की है यार, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ से इसका आंसर क्या है, sixty nine eighty eight eight hundred. मैं चेक कर लेता हूँ आंसर क्या है इसका।
फोर्थ का आंसर बी है, बराबर। चलो एंड फिफ्थ वाला answer, what would be the quantum of penalty by D limited under 270A assuming that the under reporting of income is due to misreporting. Now अब मिस रिपोर्टिंग है तो 200% पेनाल्टी लगेगी, ये चीज याद रखना। इससे पिछले वाले में 50% लग रही थी। Assume that D Limited has not opted for the special provisions inserted by Taxation Laws Amendment Act 2019. चलो ठीक है, again D Limited has not opted for the special provision. चलो देखते हैं इसका क्या इनकम कितनी है। अब इसके पिछले का पिछले साल का टर्नओवर कितना है, पिछले के पिछले साल का टर्नओवर इसका 251 करोड़ है। देयरफॉर इसकी टैक्स रेट कितनी हो जाएगी, 25%। यहाँ पर भी मैं डायरेक्टली कर सकता हूँ बेटा, मैं क्या करूंगा, दिस माइनस दिस, 2 करोड़ रुपए के ऊपर डायरेक्टली 25% टैक्स रेट, 25% टैक्स रेट, 12% सरचार्ज, सेम सेम सेम, खाली टैक्स रेट बदल जाएगा क्योंकि अभी 400 करोड़ के अंदर है, तो उसका जो भी होएगा मल्टीप्लाई बाय 2 कर दूंगा। देयरफॉर आंसर will come to, बराबर से देख लो क्या कर रहा हूँ, पहले 2 करोड़ लो कैलकुलेटर पे, उस पर 25% टैक्स रेट पचास लाख आएगा, उस पर 12% सरचार्ज 56 लाख हो जाएगा, और उस पर 4% सेस 58 लाख 24,000 हो जाएगा, उस पर 200% तो 11648,000, 1 करोड़ 16 लाख 48,000 आंसर आना चाहिए, 1 करोड़ 16 लाख 48,000 आंसर आना चाहिए, यही करेक्ट आंसर है, चेक कर लेना। फिफ्थ का आंसर इज ए। तो ये तीन बहुत जबरदस्त एमसीक्यूज थे, सब केस स्टडी बेस्ड थे। बाकी इसके बाद वाले जो भी एमसीक्यूज है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि बहुत ही ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, दिमाग लगाना पड़ेगा, बट ऐसा कोई भी एमसीक्यू नहीं है जो अपन ने क्लास में जिसका कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ा, ऐसा हो ही नहीं सकता है। The knowledge which we have tried to give you, the content which I have tried to give you, it is uncomparable to anyone in the industry. You can compare with anyone बेटा। आपको ऐसा कोई भी एमसीक्यू एग्जाम में हो ही नहीं सकता जो आप सॉल्व नहीं कर सकते हो। आप ढंग से पढ़ के जाओ बस, और कुछ नहीं। चलो देखते हैं ये क्वेश्चन, ये चिंदी क्वेश्चन है बहुत, इसलिए पहले देख लेता हूँ। A limited an Indian company bought back its listed shares from its shareholders, तो ये शेयर होल्डर्स से लिस्टेड शेयर्स बाय बैक किया। And B Limited, an Indian company, bought back its unlisted shares from the shareholders in the month of March 2020. What are the tax consequences of such buyback in the hands of A Limited and B Limited and shareholders? तो A Limited ने listed shares buyback किया shareholders से, B Limited ने unlisted shares buyback किया shareholders से। तो अब बताओ इनका A Limited, B Limited और shareholders के हाथ में क्या implication है? बहुत सिंपल है। A Limited, B Limited दोनों को 115 QA के हिसाब से 20% additional tax plus 12% surcharge, 4% cess और शेयर होल्डर्स के हाथ में ये इनकम एग्जेम्प्ट हो जाएगी।
पिछले साल तक ये प्रोविजन सिर्फ और सिर्फ किसके लिए था? सिर्फ और सिर्फ लिस्टेड शेयर्स के लिए था, सॉरी अनलिस्टेड शेयर्स के लिए था पिछले साल तक 2018-19 तक। बट फाइनेंस एक्ट 2019 ने ये प्रोविजन एक्सटेंड कर दिया किसको? इवन टू लिस्टेड कंपनीज। तो लिस्टेड कंपनीज को भी बायबैक करते समय 115 क्यू एप्लीकेबल है, अनलिस्टेड कंपनीज को भी बायबैक करते समय 115 क्यू एप्लीकेबल है और शेयर होल्डर्स के सामने एग्जेम्प्ट है। इसका आंसर इसलिए पॉइंट नंबर ए है, चेक कर लेना आप। Additional income tax at the rate of 23.296 कैसे आया? 20% tax plus 12% surcharge, 4% cess of distributed income is leviable in the hands of A limited and B limited. Income arising to shareholder is exempt. A limited को भी एडिशनल टैक्स देना है, B limited को भी एडिशनल टैक्स देना है और शेयर होल्डर्स के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। So next question, question number five की तरफ बढ़ते हैं। ये एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। Mister Ganesh and mister Rajesh, resident Indians, resident है दोनों, एजेड 60 इयर्स, गणेश की एज 60 इयर्स है और राजेश की एज 80 इयर्स है respectively, have not furnished the return of income for previous year 1920. However, the total income assessed in respect of such year was under section 144. अभी रिटर्न नहीं भरा तो 144 में गवर्नमेंट ने असेस कर दिया, और क्या। अब असेस करते समय गणेश की इनकम 8 लाख आई, गणेश की बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट कितनी है? 3 लाख है, ठीक है, तो उसकी इनकम 8 लाख आई। और राजेश की बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट कितनी है? 5 लाख है, उसकी 5 लाख ही आई respectively. Is penalty leviable under 270 है and if so what is the quantum of penalty. अब गणेश को पेनाल्टी लगेगी, क्यों? क्योंकि उसकी 8 लाख की इनकम है, उसने रिटर्न नहीं भरा और उसने टैक्स नहीं भरा। राजेश को नहीं आ सकती है, क्यों? क्योंकि राजेश की 5 लाख की इनकम है और इसकी एग्जेम्पशन लिमिट भी 5 लाख ही है, क्योंकि वो सीनियर सिटीजन नहीं है, वो सुपर सीनियर सिटीजन है। देयरफॉर गणेश को पेनाल्टी लगेगी, राजेश को नहीं लगेगी। अब क्वांटम निकालना है, गणेश को कितनी लगेगी? बहुत सिंपल है, अगर असेसी रिटर्न नहीं भरता है तो उसकी अंडर रिपोर्टेड इनकम कैसे आती है? रिटर्न ही नहीं भरा उसने, ठीक है। अंडर रिपोर्टेड इनकम कैसे आएगी मालूम? इनकम असेस्ड, फॉर्मूला देखो, माइनस बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट। तो इनकम असेस्ड कितनी है? 8 लाख, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट 3 लाख, देयरफॉर ये इसकी अंडर रिपोर्टेड इनकम। और टैक्स किस पे आएगा? टैक्स आएगा under reported income plus basic exemption limit. Calculation करो जाकर देखो जिंदगी में। देयरफॉर आपको अब 8 लाख रुपए पे टैक्स निकालना पड़ेगा, because this is 3 lakhs, sorry this is 5 lakhs and this is 3 lakhs, this is 5 lakhs, this is 3 lakhs, ठीक है। 8 लाख के ऊपर उसको टैक्स निकालना पड़ेगा, तो अब इसका 8 लाख पे टैक्स निकालते हैं। और राजेश को तो कुछ भी नहीं होएगा, ठीक है, राजेश बच जाएगा क्योंकि राजेश की इनकम 5 लाख है, उसको वैसे भी 5 लाख रुपए तक टैक्स भरने की जरूरत नहीं होती है और उसको रिटर्न भी भरने की जरूरत नहीं है। तो अभी 8 लाख पे टैक्स कैसे आएगा? ढाई तीन लाख रख कुछ नहीं, 3 लाख से 5 लाख 5%, तो उस पर 10,000 आ जाएगा, ठीक है।
पांच लाख से आठ लाख तीन लाख होता है, उस पर ट्वेंटी परसेंट, तो उस पर साठ हजार आ जाए, ठीक है। टोटल सत्तर हजार रुपए का टैक्स आया, उस पर चार percent cess. Seventy two eight hundred, उसका फिफ्टी परसेंट कर दो, ठीक है। अज्यूम करो कि ये अंडर रिपोर्टिंग का केस है, therefore the answer will come to thirty six four hundred and therefore the answer is D. Check कर लो, गणेश को थर्टी सिक्स फोर हंड्रेड का टैक्स देना पड़ेगा और राजेश को कोई भी टैक्स, कोई सॉरी टैक्स नहीं पेनाल्टी, गणेश को थर्टी सिक्स फोर हंड्रेड की पेनाल्टी लगेगी, राजेश को कुछ भी पेनाल्टी लगेगी। क्लियर है? बहुत ही साधारण सा क्वेश्चन है, ऐसे भी क्वेश्चन आते रहते एग्जाम में, ऐसा कुछ नहीं। Now this one is also a very simple question.
Okay, I found this on the web for what's another.
Messrs X and Company and Messrs Y and Company are non-resident firms. Firms है, कंपनी नहीं है. In receipt of fees for technical service of rupees 20 lakh each in previous year 1920 from an Indian company A Limited in pursuance of an agreement with A Limited approved by central government. ठीक है, आपको पता होगा ये सारी चीजें आपको करना है अगर आपको 115A या 44DA में आना है। क्या आपको अग्रीमेंट करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट उसे अप्रूव करना चाहिए, etcetera etcetera etcetera. तो Messrs X and company do not have a any fix place of profession in India. तो एक्स एंड कंपनी का इंडिया में कोई फिक्स प्लेस ऑफ नहीं है, प्लेस ऑफ बिजनेस नहीं है, प्लेस ऑफ प्रोफेशन नहीं है, तो उसके लिए 115A एप्लीकेबल है, याद करो। और जिसका फिक्स प्लेस इंडिया में है उसके लिए 44DA एप्लीकेबल है, और दोनों का कैलकुलेशन एकदम अलग है। X and company does not have a fix place of profession in India, तो इसके लिए 115A applicable, whereas Y and company has a fixed place of profession in India, इसके लिए 44DA applicable, and the contract is effectively connected with such fixed place of profession. The revenue expenditure incurred by X and company to earn FTS is 2 lakhs. Following are the details pertaining to Y and company. Y and company ने क्या क्या खर्चा किया उसका डिटेल इधर दिया गया, ठीक है। तो अभी अपने को क्वेश्चन में पूछा क्या है, what is the tax liability in India of X and company and Y and company for previous year 1920 in respect of fees for technical service. तो पहले X and company का टैक्स निकालते हैं। X and company क्या कर रही है, सर्विस दे रही है, किसको दे रही है, किसी इंडिया की कोई कंपनी को, ए लिमिटेड को। क्या उसका इंडिया में कोई ब्रांच, ऑफिस, फैक्ट्री कुछ भी नहीं है, उसका कोई फिक्स प्लेस ऑफ प्रोफेशन या बिजनेस नहीं है। देयरफॉर उसको 115A एप्लीकेबल होगा। 115A के हिसाब से उसको क्या होएगा, जो 20 लाख रुपीस है, 20 लाख रुपीस पे उसको 10% टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय 10 डिवाइड बाय 100, ठीक है, और उसके ऊपर 20 लाख पे उसको 4% सेस। देयरफॉर एक्सएन कंपनी का जो टैक्स है वो आएगा 2,08,000 रुपए। सर ये 2 लाख का डिडक्शन नहीं मिलेगा? नहीं मिलता है। No deduction from section 28 to 44 is allowed under 115A। No deduction under 57 is allowed under 115A। Deduction अगर अलाउड है तो किसका अलाउड है पता है? हाँ, चैप्टर 6 का अलाउड है अगेंस्ट एफटीएस। अगर चैप्टर 6 से होता ना तो एफटीएस के अगेंस्ट अलाउड है। अगर आ, से ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस होते ना तो अलाउ हो जाता। तो इसकी इनकम तो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। Therefore ये कितना आ गया, ट्वेंटी लैक्स, इसकी पे टेन परसेंट स्पेशल रेट, उस पे चार परसेंट से दो लाख आठ हजार इसकी इनकम हो गई। अब वाई एन कंपनी के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, कंप्यूटेशन करना पड़ेगा। तो अब आप लोग कैलकुलेटर उठा लो, बीस लाख रुपया कैलकुलेटर पे ले लो। अब उसमें से क्या क्या डिडक्शन मिल सकता है आराम से। Revenue expenditure incurred to earn FTS 3.5 lakhs, रुक जाना। Expenditure incurred wholly and exclusively connected with fixed place of profession in India out of the above amount. तो ये जो साढ़े तीन लाख है ना, उसमें से तीन लाख रुपया है ना होली एंड एक्सक्लूसिवली इंडिया के लिए खर्चा किया है। तो याद करो 44 डीए में सिर्फ वही डिडक्शन मिलता है जो होली एंड एक्सक्लूसिवली आप इंडिया में खर्चा करते हो। अगर पार्टली इंडिया के लिए खर्चा कर रहे हो, पार्टली बाहर खर्चा कर रहे हो, तो 44 डीए में डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो अब इस साढ़े तीन लाख में से ये तीन लाख है, तो ये तीन लाख लेस कर दो, पचास हजार भूल जाओ, पचास हजार का डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। आंसर कितना आ गया, सत्रह लाख आ गया, ठीक है। Now amount paid by fix place of profession to HO, तो अभी अपन इंडिया में जो है उसने किसको पे किया, एचओ को पे किया। Otherwise then towards reimbursement, reimbursement नहीं है ये, पेमेंट टू सेल्फ है, इसका डिडक्शन भी नहीं मिलेगा। रीइंबर्समेंट होता तो मिल जाता, इसका डिडक्शन भी भूल जाओ, देयरफॉर इसका डिडक्शन भी नहीं मिलेगा। ये तीन लाख मिल जाएगा, साढ़े तीन लाख में से तीन लाख मिल गया, पचास हजार भूल जाओ, ये एक लाख भूल जाओ, ठीक है। बाकी तो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करता है, करता है, करना जरूरी है। फोर्टी फोर डीए में बुक्स मेंटेन करना जरूरी है, ऑडिट करवाना जरूरी है। देयरफॉर सत्रह लाख उसकी इनकम है, उस पर पार्टनरशिप फर्म है तो थर्टी परसेंट टैक्स आ जाएगा। तो देखो सत्रह लाख पे थर्टी परसेंट टैक्स कितना आता है, और उस पर चार परसेंट सेस, तो आ जाएगा five lakh thirty four hundred. तो ये आंसर आना चाहिए उसका। तो ये आंसर है टू जीरो एट पहले का था, दूसरे का फाइव थर्टी फोर हंड्रेड है। आप आंसर चेक कर सकते हो। Answer to question number six is C. Answer to question number six is C. Clear है? आगे बढ़ू, आगे बढ़ रहा हूं मैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ, ठीक है। A Limited, an Indian company, borrowed money from B I N C in country B, C Limited in country C, D I N C in country D and E Limited in country E. चार देशों से पैसा बोरो किया इसने। The details of which are given here under. A Limited upon Indian company, अपन ने B से बोरो किया, C से बोरो किया, D से बोरो किया, E से बोरो किया, ये चार अलग देश में। कितना बोरो किया, उनको कितना इंटरेस्ट पे किया, प्लस यहाँ पर लिखा है क्या वो लोग अपने एसोसिएट एंटरप्राइज है, तो बी अपना एसोसिएटेड है, सी अपना एसोसिएटेड नहीं है, डी अपना एसोसिएटेड है, ई अपना एसोसिएटेड नहीं। एसोसिएटेड के लिए आपको 92 ए का सेक्शन देखना पड़ेगा। तो अब तक क्या पता चल रहा है, ए अपन है और अपन ने इन चार लोगों से पैसा बोरो किया है, ये सब बाहर के लोग हैं, उनको इतना इतना इंटरेस्ट दिया है, और ये अब उसमें से दो अपने एसोसिएटेड है, दो नहीं है। अब जो एसोसिएटेड नहीं है सी और ई, उन पे जरा ध्यान देना। बी I N C मतलब जो हमारा एसोसिएटेड है, ये हमारा एसोसिएटेड है, has provided guarantee of loan taken by A limited from C. तो अपन ने जो इससे लोन लिया ना उसके लिए गारंटी इसने दिया है, अपन ने इससे जो लोन लिया है ना इससे, उसके लिए गारंटी इसने दिया है। तो याद करो 94 बी सेक्शन के अंदर ये भी एक डीम डेट में आ जाता है। अगर मेरा एसोसिएट एंटिटी मेरे को लोन देता है तो वो तो 94 बी में कवर्ड ही है, इतना पढ़ने के बाद समझ गया होगा आप कि ये 94 बी का केस है। लेकिन अगर मेरे एसोसिएट एंटरप्राइज ने किसी को गारंटी दिया और फिर वो मुझे लोन देता है तो वो भी 94 बी में कवर्ड है। या मेरे एसोसिएट एंटिटी ने किसी को अमाउंट डिपॉजिट किया है और फिर वो मैचिंग अमाउंट मुझे देता है तो वो भी डीम्ड डेट के अंदर आ जाता है। तो इसलिए बोला सी और ई पे जरा गौर करना। B has provided guarantee of loan taken by A from C, तो बी ने इसको गारंटी दिया है कि भाई तो टेंशन मत ले, ए पैसा नहीं देगा तो मैं दूंगा। सिमिलरली डी जो मेरा एसोसिएट एंटरप्राइज है उसने ई के अकाउंट में 15 करोड़ डिपॉजिट किया और फिर ई ने मेरे को लोन दिया। चेक करो, D I N C has deposited 15 crore with E और फिर ई ने 15 करोड़ का मेरे को लोन दिया, मैचिंग अमाउंट। देयरफॉर ये चारों के चारों केसेस 94 बी में कवर होंगे, चारों कवर होंगे बेटा। अब अपने को क्या करना है, अपने को डिसअलाउंस करना है, ठीक है। Disallowance is lower of, lower of point number 1, interest in excess of 30% of what, EBITDA, और interest paid to associate enterprise, ठीक है। तो इन दोनों का अपने को आंसर निकालना है, जो भी लोअर है वो आंसर हो जाएगा, और क्या। देयरफॉर टोटल इंटरेस्ट कितना पे किया अपन ने, 1.5, 2.5, 2.5, 1.8। तो ये टोटल कितना होता है चेक करो, ये टोटल होता है 8 करोड़, बराबर। ये 8 करोड़ है, ये 10 करोड़ है। देयरफॉर पॉइंट नंबर 1 कितना आएगा बोलो, इंटरेस्ट कितना है 8 crore, interest in excess of 30% of EBITDA, 30% of EBITDA कितना है 3 करोड़, ये हो जाएगा 5 करोड़, बराबर। अरे हाँ या ना, हाँ या ना, 30% of EBITDA will come to 3 crore, interest will come to 8 crore, हाँ, and total interest paid to associate enterprise कितना है वो 8 करोड़ है। अरे ये सभी एसोसिएटेड हो गए ना अभी तो, अपने डीम टू बी एसोसिएटेड हो गए, ये 8 करोड़ हो गया, ठीक है। And therefore whichever is less is how much, whichever is less is 5 crore and the answer is 5 crore and the answer is D. You can see in question number 7, question number 7 का आंसर डी है। यहाँ पर आंसर है मेरे पास बट वो देख नहीं रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने क्या किया सबसे पहले टोटल, ये सभी सभी कवर हो जाएंगे ना, ये डेड है तो ये डीम डेड है, ये डीम डेड है, ये डीम टू बी एसोसिएटेड है, डीम टू बी एसोसिएटेड।
तो एबिटा 10 करोड़, उसका 30% 3 करोड़, 3 करोड़ से कितना एक्सेस इंटरेस्ट है, 5 करोड़ एक्सेस है, टोटल 8 करोड़ है। इस हिसाब से आपका ये कंप्यूटेशन होगा, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन है। M Limited and N Limited are Indian companies which have to pay interest of 2 lakhs and 1 lakh outside India to Mr. P, a non-resident. तो इंडिया में दो कंपनी है, एक M एक N। इनको अपने एक बॉन्ड होल्डर को 2 लाख रुपया और 1 लाख रुपए का इंटरेस्ट देना है, ठीक है। During 1920 on rupee denominated bonds issued in Jan 2019 and April 2019, ये डेट पे गौर करना respectively. Which of the following statements are correct relating to the liability of M Limited and N Limited to deduct tax at source on such interest payable to Mr. P? अब सुनो, ये वाले बॉन्ड्स का इशू है, जरा देखना, जनवरी 2019। अब याद करो अमेंडमेंट आया कि अगर 17 सितंबर 2018 से लेकर 31 मार्च 2019, 17 सितंबर 2018 टू 31 मार्च 2019 के बीच में अगर बॉन्ड्स इशू हुए हैं रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स, तो वो वो इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट है, और अगर वो इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट है तो उस पर टीडीएस नहीं कटेगा। देयरफॉर जैन 2019 में जो रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स इशू है वो तो इसका इंटरेस्ट तो वैसे भी एग्जेम्प्ट है, उस पर टीडीएस काटने का क्या मतलब बनता है। देयरफॉर अप्रैल वाले पे टीडीएस कटेगा, जैन वाले पे नहीं कटेगा। तो देखो कौन सा आंसर करेक्ट है। M Limited does not have to deduct TDS, but N Limited has to deduct the TDS, and therefore the question of answer answer to question number 8 is point number C. Check कर लो, चेक कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते question number 9, again a very intelligent question it is. Question number 9 is a very intelligent question. Under which of the following cases will arm's length price be determined by considering the median of the data set? अभी ये चीज याद रखना, ये रूल 10CA पर है, ट्रांसफर प्राइसिंग। ट्रांसफर प्राइसिंग का रूल 10CA के ऊपर एप्लीकेबल है ये पर्टिकुलर क्वेश्चन। अब मीडियन पे कब जाते हो पता है आपको? जब आपका रेंज है ना 35 टू 65 परसेंटेज के बियॉन्ड जाएगा ना या बिलो जाएगा ना, तो मीडियन लेना होता है, तब लेना होता है। रेंज कॉन्सेप्ट में अगर आपका कॉन्सेप्ट रेंज कॉन्सेप्ट, और रेंज कॉन्सेप्ट कब फॉलो किया जाता है, तीन मेथड्स में फॉलो किया जाता है, और उसमें भी अगर आपके पास कम से कम छह एंट्रीज होगी तो जाकर पढ़ाई करो अच्छे से, बड़े बड़े क्वेश्चन कराए हो चार चार आप लोगों को इस पर। देयरफॉर अंडर, बहुत ही इंटेलिजेंट क्वेश्चन है, under which of the following cases will arm's length price be determined by considering the median of the data set? Case, most appropriate method, number of entries, does the price at which the transaction is undertaken fall within the arm's length range beginning from 35th percentile of data set and ending on the 50 65th percentile of the data set? चलो ठीक है, पहला कप मेथड, पांच एंट्री है, तो यहाँ पर रेंज का कॉन्सेप्ट ही नहीं आता है, और जहां रेंज का कॉन्सेप्ट नहीं आता है वहां मीडियन का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। मीडियन का कॉन्सेप्ट सिर्फ वहीं एप्लीकेबल होगा जहां पर कम से कम छह या उससे ज्यादा एंट्रीज होनी चाहिए।
रीसेल प्राइस मेथड, छह एंट्रीज है, ठीक है, छह एंट्रीज है। Does the price fall within the range? If it falls within the range, then there is no issue of median. Median में कब जाओगे आप? अगर वो रेंज में नहीं आएगा तो आपको मीडियन लेना है। जाकर चेक करो questions. Third, transactional net margin method, सात एंट्रीज है। Does the price fall within the range of 35th and 65th percentile? The answer is yes in this case also. Therefore median जाने की जरूरत नहीं है। कॉस्ट प्लस मेथड, आठ एंट्रीज है और यहां पर ये प्राइस 35th और 65th परसेंटाइल के रेंज में फॉल नहीं कर रहा है, तो अब आप क्या करोगे? अब आप जा सकते हो क्या? मीडियन करने के लिए। अब आप मीडियन करोगे, मीडियन मतलब 50%, याद आ रहा है? And therefore the answer is what? The answer to this question is C, only four, only four. अरे are you clear? Is it clear? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Mister Akash made the following cash withdrawals during 1920। देखो इसकी लिस्ट देखो, first June, first July, first August, first September, October, November, December, Jan, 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 Feb, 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 March. और अभी अपने को पता लगा which of the above payers, payers कौन है यहाँ पर? बैंक। पता है 194 एन सेक्शन आया है, एक करोड़ से ज्यादा विड्रॉ करोगे तो आपको टीडीएस काटना पड़ेगा। लेकिन ये सेक्शन कब से आया है? डेट का खेल है पूरा, फर्स्ट सितंबर 2019 से। फर्स्ट सितंबर 2019 के पहले अगर कुछ पैसा अगर विड्रॉ किया है तो उस पर टीडीएस नहीं कटेगा। फर्स्ट सितंबर 19 के बाद विड्रॉ किया है तो टीडीएस कटेगा। लेकिन अगर फर्स्ट सितंबर 2019 के पहले 70 लाख डिडक्ट किया है, विड्रॉ किया है और बाद में 50 लाख विड्रॉ किया है तो बाद वाले 50 लाख में से 30 20 लाख रुपए के ऊपर टीडीएस कटेगा। याद करो। Which of the above payers are required to deduct tax at source on cash withdrawal made by Mr. Akash? ठीक है, चलो देखते हैं। बैंक ऑफ इंडिया फर्स्ट जून, क्या टीडीएस काटेगा? नहीं काटेगा। बैंक ऑफ इंडिया सेक्शन कब से एप्लीकेबल है? फर्स्ट सितंबर। डेट का खेल है पूरा, डेट, इसलिए डेट लिखवाया हूं क्लास में। ये 70 लाख पे टीडीएस नहीं कटेगा। पहले एक एक बैंक वाइज जाते हैं। बैंक ऑफ इंडिया नहीं काटेगा, बैंक ऑफ इंडिया यहां पर भी नहीं काटेगा। इसके बाद बैंक ऑफ इंडिया आता है क्या? देखो नीचे तक नहीं आता है, मतलब Bank of India is not liable to deduct TDS, क्योंकि बैंक ऑफ इंडिया से जो भी विड्रॉ किया है वो सेक्शन एप्लीकेबल होने के पहले ही विड्रॉ किया है। Bank of India not applicable. Standard Chartered Bank henceforth called as SCB. Standard Chartered Bank yes, यहां पर नहीं काटेगा। फिर स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक यहां पर भी नहीं काटेगा because 45 plus 15 does not exceed 1 crore. उसके बाद स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक कहां पर है भाई? स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक यहां पर कितना होता है टोटल? 45 प्लस 15 60।
60, 75, 90 and 1 lakh, 1 crore 5 lakh. Yes काटेगा टीडीएस, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक टीडीएस काटेगा। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक से टीडीएस कटवाएंगे। बैंक ऑफ इंडिया से तो नहीं कटवाना है। रेपको बैंक देखते जरा, 60 लाख इस पे, इस पे नहीं काटेगा क्योंकि अभी 1 करोड़ क्रॉस नहीं हो रहा है, भले अक्टूबर में विड्रॉ कर रहा है तो क्या हुआ। तो ये रेपको बैंक का क्या सीन है, रेपको 60, 70, 90, ये भी काटेगा, ये भी काटेगा, इसको भी काटना पड़ेगा, रेपको बैंक को भी काटना पड़ेगा, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक को भी काटना पड़ेगा। एसबीआई, एसबीआई 10 लाख, 75, 10 और 75, 85 और 15, एग्जैक्ट 1 करोड़। एसबीआई नहीं काटेगा, देयरफॉर दो बैंक काटेगी, SCB and Repco. Answer is D, check कर लो। क्वेश्चन नंबर 10 का answer is D. Bank of India क्यों नहीं काटेगी? क्योंकि उसने जो भी विड्रॉल किया बैंक ऑफ इंडिया में वो सेक्शन एप्लीकेबल होने के पहले किया है। और एसबीआई क्यों नहीं काटेगी? क्योंकि एसबीआई के केस में एग्जैक्ट 1 करोड़ हो रहा है और amount should exceed 1 crore rupees. और टीडीएस भी कितने पे कटता है? 1 2% कटता है एक्सेस अमाउंट पे, 1 करोड़ के ऊपर वाले अमाउंट पे। 1 करोड़ 30 लाख विड्रॉ किया है तो 30 लाख पे 2% कटेगा। क्लियर है? तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था ये। 194 एन पर है, लेकिन अमेंडमेंट को टारगेट किया है यहाँ पर। बस लास्ट दो क्वेश्चन है, that's it. Which of the following orders are not appealable to commissioner appeal? कौन से ऑर्डर आप कमिश्नर को अपील नहीं कर सकते हो? ठीक है, पढ़ लो अच्छे से, बताओ कौन सा ऑर्डर आप कमिश्नर को अपील नहीं कर सकते हो। इसमें से कुछ ऑर्डर्स तो आपको समझ में भी नहीं आएंगे जिंदगी में, पढ़ा नहीं है ना ढंग से इसलिए। Answer is C, an order of assessment passed by AO in pursuance of direction of dispute resolution panel. जाकर चेक करना 144 सी, ये वाला ऑर्डर डायरेक्टली आईटैट को अपील होता है, क्योंकि ये ऑर्डर को तीन कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स मतलब डीआरपी के अंदर तीन कमिश्नर ने मिलकर इसे अप्रूव किया था, तो ये वाला ऑर्डर डायरेक्टली आईटैट में पास होता है। बाकी ये, ये और ये, ये तीनों के तीनों order will be, will be appeal to commissioner of income tax appeal, but ये वाला आप सीआईटी अपील के पास नहीं जा सकते, इसके लिए आपको डायरेक्ट आईटैट के पास जाना पड़ेगा। क्लियर है? And one last question over here, which of the following statements are correct in relation to the power of an income tax authority to collect information? Information collect करने के लिए कौन सा कौन सा पॉइंट करेक्ट है, which may be useful for the purpose of Income Tax Act 1961. Collection of information is done under section 133B. 133 के अंदर information collect की जाती है। वहां पर क्या क्या पावर है उनको?
The income tax authority can enter the place of business of the assessee only after sunrise but before sunset. नहीं, ये कलेक्शन का पावर नहीं है, सर्वे का पावर है। सर्वे 133 ए का पावर है। The income tax authority may enter the place of business only during the hours at which such business place is for open for conduct of business. Yes, ये पॉइंट लिखा गया है कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन वाले सेक्शन में, जाकर चेक करना अपनी बुक के अंदर, ये पॉइंट लिखा गया है। Point number two is correct. Point number three, income tax authority may impound and retain books of accounts. नहीं, ये सब नहीं कर सकते हो आप, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने आओ, कुछ इंपाउंड नहीं कर सकते हो। Point number four, the income tax authority can on no account remove or cause to be removed from building or place he has entered any books of accounts. Yes, it is correct. You have come to correct information, collect information. You cannot collect the things from here, and therefore the answer is two and four, and therefore the answer is D. Check कर लो, यहाँ पर दो आंसर है, D, uh, D के अंदर दो पॉइंट है, टू भी सही है, फोर भी सही है। Answer is two and four. Clear है? तो ये मेरी तरफ से एक कोशिश थी, और ये मैंने क्यों किया, बस सिर्फ इसलिए किया क्योंकि आपका टाइम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एट दिस मोमेंट। आज चौदह तारीख है और मैंने आज के आज ही इस लेक्चर को रिकॉर्ड कर दिया। मे बी आज या कल या परसों तक मैक्सिमम ये अपलोड हो ही जाएगा। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि इसको जितना देख सकते हो देखो, जितने ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ आप शेयर कर सकते हो शेयर करो, सबको फ़ायदा दो, समय मत बर्बाद होने दो अननेसेसरी चीज़ों में, नहीं तो इन चीज़ों का जस्टिफिकेशन ढूंढने में ना इंसान का ना बहुत समय चला जाएगा। प्लस अंदर से ना मतलब एक हमेशा से ना एक वो रहेगा कि यार यार अभी इसका आंसर क्या है यार, कैसे पता चलेगा, किस किस को पूछूं, किसी की जो शर्म भी आएगी पूछने के लिए, ये इतना चिंदी आंसर था मैंने पूछ लिया। तो वो सब चीज़ें छोड़ो ना, आप, आप मेरा लेक्चर देखो और मैटर क्लोज कर दो। As I have always promised you guys कि I have tried to give you the best of the knowledge in direct tax, I have tried to give you the best of the classroom experience, or if you are my pen drive student, best of the pen drive experience. I have given you best of the summaries. I tried to give you maximum case laws, maximum questions were covered in class. I have tried to give you the amendments at an earliest. जैसे अमेंडमेंट सोलह तारीख को आया, मैंने उसी दिन अमेंडमेंट अपलोड कर दिया था। याद करो सोलह अगस्त को आया था, सोलह अगस्त दो हज़ार अठारह मैंने उसी दिन अमेंडमेंट अपलोड कर दिया था। केस लॉस एडिशनल आया, मैंने इमीडिएटली अपलोड कर दिया। मैं अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ूंगा आप लोगों के लिए। But the ball is in your court now, you have to give your best now. Whatever time is left, around 45 days, 45 days में दुनिया इधर से उधर कर सकता है इंसान, अगर उसमें वो वो डेडिकेशन हो तो। तुम यहां से वहां पूरा हिला डालोगे सब्जेक्ट, उतना समय अभी भी 45 डेज बहुत होता है बेटा, सात सात दिन है एक एक सब्जेक्ट के लिए, छह से सात दिन है आराम से इजीली। अगर आप आराम से, अगर आप ढंग से पढ़ो प्रॉपर प्लानिंग के साथ, विदाउट पैनिक, डरने का नहीं, बिल्कुल भी, बिल्कुल भी नहीं डरने का।
ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, फेल होंगे ना, दुनिया इधर की तो इधर नहीं हो जाएगी, दूसरा अटेम्प्ट दे देंगे। ये सब सोचने का नहीं कि मैं फेल हो जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, फेल हो के क्या जिंदगी में लोग आगे नहीं बढ़े क्या? कोई टेंशन नहीं है, पढ़ाई करो, दम लगा दो, फेलियर पास की सोचो मत ज्यादा, अपनी तरफ से कोई भी चीज मत छोड़ो, हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन से ज्यादा दे दो। अब सोचो बस ये फोर्टी फाइव डेज में बस ये सीए को छोड़कर और कुछ नहीं है हमारे पास, ये सोचो बेटा। मैं मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मैं आज भी रोज सुबह छह बजे उठता हूँ, मैं सुबह से लेकर शाम तक कुछ ना कुछ करते रहता हूँ आप लोगों के लिए कि मैं आप लोगों का लाइफ कैसे इजी कर सकूं। वैसे तुम खुद के लिए करो ना, तुम खुद की लाइफ कैसे इजी कर सकते हो? Only by having great preparation. There is no other way you can make your life easy. And if you can give twelve hours, thirteen hours every day from year onwards with full dedication, time pass वाइम पास नहीं, पांच मिनट पढ़ा, दस मिनट टीवी देखा, मोबाइल देखा, व्हाट्सएप, ये वो सब फालतूगिरी साइड में फेंको अभी। ये सब करने के लिए पूरा लाइफ है, पूरा लाइफ है। एक बार सीए बन जाओगे उसके बाद ऐसी कुत्ते जैसी मेहनत नहीं करनी है जिंदगी में। चौदह चौदह घंटे बैठ के काम करो, तो उसमें रिलैक्सेशन का टाइम है, प्रेशर है, ऐसा नहीं होता है कुछ, ऐसा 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 प्रेशर नहीं आता है। Therefore my request to you all is work very hard, leave aside everything. I know your morale might be down. Some of you are studying from last twelve months, some of you are studying from last five months, eight months, three months, two months, जो भी है, जितना भी पढ़ रहे हो आप, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, ऐसा एकदम खुशी खुशी पढ़ो। पढ़ना ही है देखो बेटा, ऑप्शन तो नहीं है तुम्हारे पास कुछ, कोई ऑप्शन है क्या तुम्हारे पास बचने का भी? यार छोड़ना आप सीए क्या, अब तो कोई ऐसी जगह पे आके अटक गए हो कि भाई निकलना ही है यहाँ से, पास ही होना है, दूसरा ऑप्शन नहीं है, पीछे हट के कुछ और नहीं कर सकते अब। वो आईपीसीसी में अगर अटक जाते तो चलो ठीक है छोड़ के कुछ और कर रहा हूँ। अभी CA Final में आ चुके हो, पूरी प्रिपरेशन हो चुकी है, CA Final की क्लासेस लगा चुके हो, एग्जाम बाकी है बस। देयरफॉर रो के भी पढ़ना है, हंस के भी पढ़ना है, तो हंस के पढ़ो, और हंस ले हंस के इसलिए पढ़ो बिकॉज ये डिग्री आपको बहुत कुछ देगी, नाम देगी, पैसा देगी, शोहरत देगी, रिस्पेक्ट देगी, बहुत कुछ देगी ये डिग्री। तो उसको अर्न करने के लिए बहुत मेहनत भी करनी पड़ेगी, बहुत एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, एक्स्ट्रॉर्डिनरी एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, और जो आप सब डालोगे मुझे पता है, कोई दिक्कत नहीं उसमें। So my request to you all, maybe this is the last time I am addressing you all before your exams. इसके बाद शायद मेरी और कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो भी मुझे अपनी तरफ से करना था मैंने कर दिया। उसके नीचे डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है, ऑब्वियसली मैं वो डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि उसका तो आंसर ऑलरेडी आईसीएन नीचे दिया ही है। उस आंसर की दिक्कत कहाँ पर आएगी आपको? आंसर की दिक्कत आएगी आपको एमसीक्यूज में, एमसीक्यूज की रीजनिंग में, इसलिए मैंने वो कर दिया आप लोगों के लिए। सो बेटा अच्छे से पढ़ाई करो, हाथ जोड़ के आप सब लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, सब कुछ छोड़ दो और एग्जाम हो जाएगा, अच्छे से पास हो जाओगे तो मिलने ज़रूर आना, ठीक है। Thank you very much, God bless you all, take care.